हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम M A history M H I zero nine का लास्ट फाइव ईयर का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मैं रफली इंट्रोडक्शन देता हूं कि इस वीडियो का बेनिफिट क्या है। दोस्तों, इस वीडियो के थ्रू हम लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे M A history M H I zero nine के। और हर एक ईयर में IGNOU के अंदर में दो बार एग्जाम होते हैं। कब कब एग्जाम होते हैं? तो जून सेशन और दिसंबर सेशन में एग्जाम होते हैं। और हर एक क्वेश्चन पेपर के अंदर में टोटल दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऐसे करके आप लेके चलते हो तो आपके हर एक साल के अंदर में, एक ईयर में आप टोटल बीस क्वेश्चन को सॉल्व करोगे। ठीक है, इस तरह से हम पाँच साल का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करते हैं तो ऑलमोस्ट हम हंड्रेड क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। और हंड्रेड क्वेश्चंस जब आप सॉल्व करते हो तो बेनिफिट क्या होता है दोस्तों, आपके पास एक लिस्ट बन जाता है। लिस्ट के अंदर में क्या आता है कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। ठीक है, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन क्या है, ठीक है, क्वेश्चन का पैटर्न क्या है, ठीक है, किस तरह से पूछे जा रहे हैं, पैटर्न क्या है, पैटर्न ऑफ क्वेश्चन क्या है, वो आपको समझ में आ जाता है। तीसरा क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बन रहा है, ये आपको समझ में आ जाता है। चौथा चीज़ क्या रहता है जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं मानता हूँ, अब मैं हर एक क्वेश्चन को सॉल्व कर रहा हूँ, सभी का आंसर बता रहा हूँ आपको, तो वो किस क्वेश्चन में किस तरह से आंसर लिखा जाना है, ठीक है, way of writing the answer, उसका भी आपको यहाँ पे आइडिया मिल जाता है, जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो दोस्तों, मैं ये कह सकता हूँ कि अगर आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते हो, ठीक है, मैं आपका कोशिश करूँगा अच्छे से समझाने का, बहुत अच्छे से आपको समझ में आए, आपका syllabus क्लियर हो, तो अगर आप वीडियो को लास्ट तक देखते हो तो आपका निन्यानवे परसेंट जो syllabus है ऑलमोस्ट कवर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से माफ़ी मांगना चाहूँगा दोस्तों कि मैं आपका syllabus जो M A history second year का है ऑलमोस्ट कवर नहीं करवा पाया, बट मैं ट्राई करूँगा कि सभी चैप्टर्स के सभी जो सब्जेक्ट्स हैं उसके मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो इसी तरह से बना सकूँ और आपका एग्जाम में जो हेल्प हो सके, किसी ना किसी तरह से आपकी मदद की जा सके। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन लेते हैं क्वेश्चन पेपर का। तो दोस्तों, ये आपका MA History IGNOU का M H I zero nine subject है, जिसका बुक का नाम है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। ठीक है, ये देख पा रहे हो, जून दो हज़ार अठारह का क्वेश्चन पेपर हम सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, इसी तरह से जून दो हज़ार अठारह, फिर दिसंबर दो हज़ार अठारह, ऐसे कर करके हर एक साल में दो क्वेश्चन पेपर हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे। दोस्तों, आगे मैं बात करूँ इस क्वेश्चन पेपर के अंदर में तो टोटल टाइम आपको सॉल्व करने के लिए मिलता है तीन घंटे। ठीक है, जो टोटल नंबर ऑफ होते हैं यहाँ पे जो पेपर सॉल्व करने पे मिलते हैं, सौ नंबर का आपको टोटल क्वेश्चन पेपर आता है, जिसके अंदर में से दोस्तों आपको टोटल पांच ही क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने हैं, जबकि मैं हर एक क्वेश्चन पेपर का आठ से नौ क्वेश्चन आपको मैं सॉल्व करके यहाँ पे दूंगा।
ठीक है, तो आपको पांच क्वेश्चन को सॉल्व करने हैं। तो अक्सर बच्चों के मन में होता है कि सर मेरा एक क्वेश्चन बीस नंबर का है, ठीक है, तो मुझे कितने पेज में इसका आंसर लिखना है। तो IGNOU के अंदर में जब आप M A history master of arts की बात करते हो, मास्टर ऑफ हिस्ट्री की बात करते हो, तो वहाँ पे हम पेज की बात नहीं करेंगे कि कितने पेज में लिखना है। आप पेज मत भरो, पर जो आप लिख रहे हो, चाहे एक पेज में लिख रहे हो चाहे आधा पेज में लिख रहे हो, वैल्यूबल लिखो, जिससे वो बीस में से बीस नंबर आपको मिल सके और उसी पे हमारा पूरा फोकस रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमें पेज पे नहीं फोकस करना है, हमें किस पे फोकस करना है, वर्ड्स पे फोकस करना है। हमें कोशिश करना है कि एक क्वेश्चन का जो आंसर हो ऑलमोस्ट पाँच सौ वर्ड के अंदर में हो, जिससे हमें अच्छे नंबर मिल सके। अगर पाँच सौ वर्ड से ज़्यादा है तो नंबर कटेंगे, पाँच सौ वर्ड से कम है तो भी नंबर कटेंगे। ऑलमोस्ट करीब में चार सौ नब्बे, चार सौ अस्सी, साढ़े चार सौ से ऊपर हो आपका वर्ड, तब आपको अच्छे से नंबर मिलेंगे। और जो पूछा गया है पॉइंट टू पॉइंट आंसर लिखो, तब वो आंसर आपको नंबर मिलेंगे। ठीक है, समझ में आता है। आगे मैं बात करूँ दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन आ जाता है। हम पहले क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा आता है, आर्थिक राष्ट्रवाद से आप क्या समझते हैं, इसके आरंभिक समर्थकों के मुख्य विचारकों की विवेचना कीजिए। अब देखो यहाँ पे सबसे पहले दो क्वेश्चन है, यहाँ पे दो क्वेश्चन है। यहाँ पे मान के चलो आप दस दस नंबर के दो पॉइंट्स में हमें आंसर देना है, दो क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। ठीक है, पहला क्वेश्चन यहाँ पे आता है, आर्थिक राष्ट्रवाद होता क्या है। अब देखो आर्थिक राष्ट्रवाद जब हम बात करते हैं तो आर्थिक राष्ट्रवाद को समझने से पहले हमें विचारधाराओं को समझना पड़ेगा। आर्थिक राष्ट्रवाद क्या एक तरह का विचारधारा है। तो प्रमुख आधुनिक राजनीति के अंदर में तीन तरह के विचारधाराएं प्रचलित हैं आज के आधुनिक राजनीति के अंदर में। कौन कौन सी विचारधारा? तो पहला विचारधारा को हम राष्ट्र की विचारधारा कहते हैं, दूसरा हम विचारधारा को राष्ट्रवाद की विचारधारा कहते हैं, ठीक है, जिसके अंदर में राष्ट्रवाद की भावना होती है, ठीक है। और तीसरा विचारधारा हम कहते हैं आर्थिक राष्ट्रवाद, जहां पर राष्ट्रवाद की तो भावना हो पर उसका मेन जो आधार हो क्या हो, आर्थिक राष्ट्रवाद बने, ठीक है, उसको हम आर्थिक राष्ट्रवाद के तौर पे देखते हैं। तो यहाँ पे हम आर्थिक राष्ट्र तो राष्ट्रवाद की बात करते हैं। आर्थिक राष्ट्रवाद होता क्या है? तो आर्थिक राष्ट्रवाद के अंदर में श्रम, पूंजी, अर्थव्यवस्था और घरेलू नियंत्रण, उन सभी चीज़ों को हम आर्थिक राष्ट्रवाद के अंदर में रखते हैं। श्रम क्या होता है? कोई भी मजदूरी कर रहा है, कोई भी काम कर रहा है, जो लेबर वर्क है सारा, ठीक है, जो भी हम मजदूरी करवा रहे हैं कर रहे हैं, वो सारा श्रम आर्थिक राष्ट्रवाद के अंदर में आ जाता है। पूंजी, जो भी हम कैपिटल लगा रहे हैं उसके अंदर में, वो सारा आर्थिक राष्ट्रवाद के अंदर में आ जाता है। घरेलू नियंत्रण, जो भी घर के अंदर में चीज़ें चल रही हैं या फिर जो व्यवस्था है घर की, ठीक है, किस तरह से हमें खरीदना है, किस तरह से बेचना है, जो भी चीज़ें हैं वो घरेलू नियंत्रण, वो भी आर्थिक राष्ट्रवाद के अंदर में आ जाता है। और जो पूरे समाज की अर्थव्यवस्था, ठीक है, जो इकोनॉमी है, वो भी आर्थिक राष्ट्रवाद के अंदर में आ जाता है। ठीक है, समझ में आता है। अब आर्थिक राष्ट्रवाद की जब हम बात कर रहे हैं तो आर्थिक राष्ट्रवाद के अंदर में होता क्या चीज़ है? तो आर्थिक राष्ट्रवाद, और सबसे पहले अब इसको समझने से पहले आपको राष्ट्रवाद की भावना को समझना पड़ेगा, राष्ट्रवाद होता क्या है। तो राष्ट्रवाद के अंदर में हम अपने राष्ट्र को सर्वप्रथम रखते हैं, ठीक है, सभी चीज़ से ऊपर हम राष्ट्र को लेकर चलते हैं, राष्ट्र की भावना रहती है जहाँ पे हम अपने देश हित के लिए कार्य करते हैं। तो यहाँ पर भूमंडलीकरण का विरोध होता है। भूमंडलीकरण मतलब क्या, ग्लोबलाइजेशन, ठीक है, वैश्वीकरण का यहाँ पे विरोध किया जाता है आर्थिक राष्ट्रवाद के अंदर में। रीजन क्या होता है कि वैश्वीकरण के थ्रू हम मुक्त व्यापार करते हैं, तो यहाँ पे मुक्त व्यापार को रोका जाता है, ठीक है। मुक्त व्यापार के अंदर में हम क्या करते हैं कि भैया बड़ी बड़ी कंपनियां जो बाहर की है, विदेशी कंपनियां, हम इसको इन्वाइट करते हैं घर के अंदर में कि आप आओ यहाँ पर अपनी कंपनी सेटअप करो, ठीक है, हम आपके वहाँ पे जाके सेटअप करेंगे, ठीक है। ये वैश्वीकरण के अंदर में होता है, भूमंडलीकरण के अंदर में होता है। जबकि आर्थिक राष्ट्रवाद के अंदर में क्या क्या कहा जाता है कि हम अपने देश को सर्वप्रथम रखेंगे, आगे रखेंगे। जिसके अंदर में सर्वप्रथम रखने का मतलब क्या, हम अपनी कंपनियों को मौका देंगे, ठीक है, हम दूसरी कंपनियों को बुलाएंगे नहीं, हम अपने लोगों को आगे बढ़ाएंगे, दूसरे को हम आगे बढ़ने का मौका नहीं देंगे, मतलब पहले हम अपने वाले लोगों को देंगे। आर्थिक राष्ट्रवाद का ये मतलब होता है। तो यहाँ पे आर्थिक राष्ट्रवाद की बात करें तो भूमंडलीकरण का विरोध होता है, मुक्त व्यापार पर रोक होता है, स्वदेशी उद्योग और व्यापार को बढ़ावा दिया जाता है। स्वदेशी उद्योग उद्योग मतलब क्या, जो घर के व्यापार है, जो बिजनेस है, उसको बढ़ावा दिया जाता है, और सर्वप्रथम राष्ट्र को राष्ट्र को प्रमुखता दी जाती है। ये मेन इसका बेस रहता है, ठीक है। आपको समझ में आ रहा होगा दोस्तों। अगर कहीं पे कुछ कंफ्यूजन हो, कहीं पे कोई डाउट हो, सीधा आपको जाना है डिस्क्रिप्शन में, वहां पे सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक्स दिए हुए हैं, किसी पे जाओ, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, जिस मर्जी पे जाओ, वहाँ पे डायरेक्टली मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हो, मैं आपका डाउट सॉल्व करूँगा। एग्जाम है आपका, मुझे पता है बारह तारीख को, ठीक है, तो मैं कोशिश करूँगा बारह तेरह जो भी आपके एग्जाम है ना अभी जून सेशन के, ठीक है, तो मैं एग्जाम से पहले सारी वीडियो अपलोड कर सकूँ, ठीक है, और आपकी हेल्प हो, ये मैं कोशिश करूँगा, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पर मैंने बेसिक आर्थिक राष्ट्रवाद क्या होता है ये मैंने आपको समझा दिया। अब इसके यहाँ पर एक दूसरा क्वेश्चन आ जाता है, मुख्य विचारों की विवेचना कीजिए। देखिए दोस्तों, मैं आपको सिर्फ क्वेश्चंस का बेसिक समझा रहा हूँ, जिससे आपको क्वेश्चन समझ में आए, जिससे आपको अगर हल्का सा बुक भी पढ़ोगे ना, जो आपका जो भी सपोर्टिंग मटेरियल आपके पास होगा, कोई भी आपने बुक खरीद रखी होगी, तो उससे आपको हेल्प मिल जाए वहाँ पे, ठीक है। तो मैं आपको सिर्फ बेसिक चीज़ें जो उसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको यहाँ पे समझाते हुए जाऊँगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, मुख्य विचारकों के मतलब क्या, कौन कौन से इतिहासकार रहे या कौन कौन से विचारक रहे जिन्होंने आर्थिक राष्ट्रवाद के ऊपर में अपनी विचारधारा रखी, ठीक है। तो यहाँ पे फेडरिक लिस्ट करके एक प्रमुख विचारक आते हैं, ठीक है, उनका नाम क्या होता है, फेडरिक लिस्ट, ठीक है। तो लिस्ट भी यहाँ पे आर्थिक राष्ट्रवाद के ऊपर में बोलते हैं। वो कहते हैं उन्नीसवीं शताब्दी में सबसे महत्वपूर्ण जो विचारधारा थी वो राष्ट्रवाद की विचारधारा थी। सर्वप्रथम आर्थिक राष्ट्रवाद की धारणा को व्यक्त किया गया, ठीक है, सर्वप्रथम जो सबसे पहले जिसने व्यक्त किया तो फ्रेडरिक लिस्ट का नाम आता है। आर्थिक नीतियों का मूल्यांकन किया गया। आर्थिक नीतियां क्या होती है कि किस तरह से हम इकोनॉमिक डेवलप कर रहे हैं, विकसित कर रहे हैं, उसकी नीतियां किस तरह से बनाई गई हैं, किस तरह से रूल रेगुलेट किया जा रहा है या करना है, आर्थिक नीतियां कहलाती है।
ठीक है, आर्थिक उदारवादियों की आलोचना, जो आर्थिक उदारवादी लोग थे, उदारवादी विचारक लोग थे, उनकी यहाँ पे आलोचना की गई। ठीक है, उदारवादियों के द्वारा मृत भौतिकतावाद की आलोचना की गई। मृत भौतिकतावाद क्या होता है? जो चीज़ें जुड़ी हुई ली हुई हैं वहाँ, मतलब उनसे जुड़ी हुई जो चीज़ें मृत भौतिकतावाद के अंदर में आती हैं। आर्थिक, जैसे सबसे पहले तो आप समझोगे उदारवादी जो लोग थे उनके द्वारा मृत भौतिकतावाद की आलोचना की गई, ये फ्रेडरिक लिस्ट का मानना था। ठीक है, उदारवादियों ने व्यक्ति को सिर्फ एक उत्पादक माना, ठीक है, ये फ्रेडरिक लिस्ट कहते हैं, ना कि उपभोक्ता माना। ठीक है, उत्पादक माना, उपभोक्ता माना, ये एक उत्पादक और उपभोक्ता के तौर पर व्यक्ति को देखा है उन्होंने। ठीक है, जो देखिए देखो फ्रेडरिक लिस्ट अपनी यहाँ पे विचारधारा रख रहे हैं जिसके अंदर में वो बता रहे हैं कि जो लोग हैं, जो उदारवादी लोग हैं, उन्होंने क्या माना कि व्यक्ति एक राष्ट्र के अंदर में जो व्यक्ति रह रहा है वो एक प्रकार का उत्पादक है, जो किसी चीज़ को प्रोड्यूस कर रहा है, या फिर उपभोक्ता है, या फिर उस चीज़ को उपयोग में ला रहा है, उस चीज़ को उपयोग कर रहा है। ठीक है, या फिर उत्पादक है या फिर उपभोक्ता है, इस तरह से वो देखते हैं। राष्ट्र का सदस्य या फिर राज्य है या नागरिक, राष्ट्र जो राष्ट्र का एक सदस्य है राज्य का नागरिक नहीं माना जाता, मतलब ठीक है, वो किसी तरह से राज्य का नागरिक नहीं होता, ये यहाँ पे फ्रेडरिक लिस्ट का मानना था। ये देखो यहाँ पे एक जो ऊपर वाला पॉइंट मैं बता रहा था, उत्पादक या उपभोक्ता, ठीक है, इसको अगर आप ध्यान से पढ़ोगे दोस्तों तो यहाँ पे मैंने ऊपर में बताया कि राष्ट्र, आर्थिक राष्ट्रवाद के अंदर में क्या होता है, हम देश को सर्वप्रथम मान के चलते हैं, स्वदेशी व्यापार को बढ़ावा देते हैं। अगर मान लो मेरा भाई, ठीक है, सपोज करो मेरा बड़ा भाई या छोटा भाई जो भी है, एक बिजनेस करता है, ठीक है, बिजनेस करता है, बड़े लेवल पे बिजनेस ले गया, ठीक है, या बोट कंपनी है, ठीक है, आपने नेक बैंड पहनते होगे सबका, ठीक है, बोट कंपनी है, ठीक है, मैं किसी का यहाँ पे पेड प्रमोशन जैसा कुछ नहीं है, फॉर एग्जांपल बोट कंपनी है, सैमसंग कंपनी, कोई भी है, इंडियन कंपनी बोट ले के चलते हैं, ठीक है, तो किसने बनाया? इंडिया ने बनाया, ठीक है, तो वो को क्या हुआ? उत्पादक हुआ, ठीक है, कौन खरीद रहा है? तो इंडियन खरीद रहे हैं, ठीक है, तो वो कौन हुआ? उपभोक्ता हुआ। पर वही एप्पल कंपनी की हम बात करें तो एप्पल कंपनी का क्या है कि भाई बनाने वाला कौन है? अमेरिकन है, ठीक है, खरीदने वाला कौन है? तो इंडियन है, ठीक है, तो बना कोई और रहा है, बेच खरीद कोई और रहा है, तो उत्पादक कोई और है, उपभोक्ता कोई और है। पर यहाँ पे क्या है, एक राष्ट्र के अंदर में एक ही व्यक्ति उत्पादक भी है और एक ही व्यक्ति उपभोक्ता भी है, यहाँ पे फ्रेडरिक लिस्ट का मानना था, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे वो साथ साथ में कहते हैं व्यक्ति राष्ट्र का सदस्य है, ये मानकर चलते हैं व्यक्ति जो है एक राष्ट्र का सदस्य है, ना कि राज्य का सदस्य है, यहाँ पे फ्रेडरिक लिस्ट का मानना था। थॉमस एडवुड भी आते हैं, ठीक है, थॉमस एडवुड सत्रह सौ तिरासी के करीब में आते हैं, ठीक है। थॉमस एडवुड, एडवुड का क्या कहना था कि मुद्रा की आर्थिक उदारवादी नीतियां की आलोचना करी, ठीक है, जो मुद्रा की आर्थिक नीति थी उसकी वो आलोचना करते हैं। ब्रिटेन में सर जो सोने थे, सोने से मुक्त एक कागज़ की मुद्रा होनी चाहिए, इसकी उन्होंने कल्पना करी थॉमस एडवुड ने, ठीक है। जैसे पहले क्या था, नॉर्मली सोने चांदी के सिक्के चलते थे, मोहरे चलते थे, आपके भारत में भी चलते थे और विदेशों में भी इसी तरह से चीज़ें थी। पर एडवुड ने पहली बार कल्पना करी थी कि इस सोने के सिक्के की जगह कागज़ का या फिर किसी और चीज़ का किसी और फॉर्म में मुद्रा होना चाहिए, ठीक है, आर्थिक मौद्रिक नीति होनी चाहिए, ये कहा गया था। तो यहाँ पे मौद्रिक नीति का भी संबंध आर्थिक राष्ट्रवाद से देखा जाता है, मौद्रिक नीति का संबंध, ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरीके से यहाँ पे मुख्य विचारकों को आप यहाँ पे इंट्रोड्यूस कर सकते हो, लिख सकते हो, बता सकते हो। यहाँ पे और भी हैं विचारक, ठीक है, जिसमें जर्मन के जोहन करके, जर्मन के वैज्ञानिक जो हैं जोहन करके आ जाते हैं, जिनमें सत्रह सौ बासठ के अंदर में उनकी विचारधारा उन्होंने पब्लिश करी, ठीक है, जिसमें घरेलू मुख्य नियंत्रण था, ठीक है। जो भी आर्थिक राष्ट्रवाद के अंदर में क्या होता है, मेन जो नियंत्रण होता है, पूरा कंट्रोल होता है, किसके अंदर में होता है, घरेलू के अंदर में होता है। मतलब जो शक्ति होती है, जो राजनीतिक शक्ति होती है, चाहे जो भी लीडर है उसके हाथ में, घरेलू पावर के हाथ में सारी कंट्रोल होती है, ठीक है। विदेशी व्यापार के विरोध वो काम करते हैं, विरोध करते हैं उसका, ठीक है, मतलब उसके ऊपर पूरा तरह से रोक होता है विदेशी व्यापार के ऊपर में। राष्ट्रीय आर्थिक नीतियों का अस्थिरता, ठीक है, जो राष्ट्रीय राष्ट्रीय आर्थिक नीतियां होती हैं उसको अस्थिरता मिलती है। राष्ट्रीय आर्थिक नीतियां क्या होती है, वो सबको इक्वल तरीके से देखती है, ठीक है। तो पर यहाँ पे प्रमोट करना होता है, मैं आर्थिक नीतियों का, जो एक देश के अंदर की आर्थिक नीतियाँ होती है उसको प्रमोट करना होता है, तो वहाँ पे उसको अस्थिरता देखने के लिए उसमें मिलती है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का आंसर बना सकते हो। तो यहाँ पे दो सेगमेंट में इसका आंसर लिखोगे, अच्छा नंबर मिलेगा, ऑलमोस्ट सोलह सत्रह अठारह मिल जाता है, और सोलह सत्रह अठारह इनफ होता है। पास करने के लिए आपको सिर्फ तैंतीस नंबर लाने हैं और टॉप करने के लिए आपको साठ से ऊपर लाओगे, बहुत होता है नंबर, बहुत अच्छे से आ जाते हैं। और यहाँ पर IGNOU के अंदर में अगर आप अच्छे से आंसर लिख रहे हो तो सत्तर अस्सी नंबर कहीं नहीं जाते हैं, ऑलमोस्ट अस्सी प्लस ही आते हैं नंबर, अच्छे से अगर आपने एक्सप्लेन किया है तो। आपको एक बात हमेशा याद रखनी है, बीस नंबर का क्वेश्चन पूछ रहा है तो वहाँ पे आपको पेज नहीं भरना कि भैया पेज हम भर के आ गए, वहाँ पे आपको वर्ड्स में ध्यान देना है कि जो पूछा है वो आंसर दूँ, वर्ड टू वर्ड, और जितना पूछा है सिर्फ उतना आंसर दूँ, फालतू का नहीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। सेकंड क्वेश्चन कहता है भारतीय राष्ट्रवाद पर सबाल्टर्न अध्ययन, ठीक है, सबाल्टर्न अध्ययन से संबंधित इतिहासकारों के विचारों पर टिप्पणी कीजिए। अब देखो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ सबाल्टर्न अध्ययन के बारे में, ठीक है, तो सबाल्टर्न अध्ययन है क्या, तो एक तरह से इसको अगर सबाल्टर्न अध्ययन की हम बात करें तो निम्न वर्गीय इतिहासकार, सबाल्टर्न इतिहासकार या सबाल्टर्न इतिहास का स्टडीज, इतिहासकार के द्वारा की गई स्टडीज, ठीक है, नामक पत्रिका से जुड़े विद्वानों को हम सबाल्टर्न अध्ययन के अंदर में रखते हैं, ठीक है। मान के चलो जो निम्न वर्गीय इतिहासकार थे, जो सबसे निम्न स्तर के जो इतिहासकार रहे, ठीक है, या सबाल्टर्न इतिहासकार रहे या सबाल्टर्न इतिहासकार स्टडीज जो थे वो रहे, उनको उनकी एक पत्रिका होती थी, मतलब एक तरह का मैगजीन हुआ करता था जो उनके नाम से छपती थी। उसके अंदर में अलग अलग इतिहासकार के द्वारा किसी ना किसी टॉपिक पे टिप्पणी की जाती थी, ठीक है। तो उसको हम लेकर यहाँ पे सबाल्टर्न अध्ययन के बारे में बात करते हैं। वो भारत के राष्ट्रवाद को लेकर, ठीक है, भारतीय राष्ट्रवाद को लेकर सबाल्टर्न अध्ययन ने क्या कहा, हम यहाँ पर इसके अंदर में आंसर देंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे जो सबसे प्रमुख विचारक के तौर पर आता है रंजीत गुहा को माना जाता है सबसे प्रमुख विचारक के तौर पर सबाल्टर्न अध्ययन के, ठीक है। तो वो कहते हैं भारतीय राष्ट्रवाद का इतिहास लेखन पर लंबे समय से कुलीनता का दबाव रहा है, ठीक है। जो भारत का इतिहास लिखा जा रहा था उसके ऊपर में किसका दबाव रहा है, कुलीनता का। कुलीनता क्या होता है, जो उच्च वर्ग एक तरह से कुलीन वर्ग होता है उसका दबाव वहां पे देखने के लिए मिलता है। ऐसा कहने का रीजन क्या होता है, अगर आप भारत का इतिहास पढ़ोगे तो वहां पर निम्न वर्ग का योगदान बहुत कम देखने के लिए मिलता है, ठीक है। वहां पे मजदूरों के ऊपर में लिखा हुआ इतिहास बहुत कम देखने के लिए मिलेगा, किसानों के ऊपर में लिखा हुआ इतिहास बहुत कम देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। मतलब एक तरह से ज़्यादातर जो दबदबा है वो कुलीन वर्ग का वहाँ पे इतिहास का देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे सबाल्टर्न अध्ययन के द्वारा रंजीत गुहा ने बोला, ठीक है। ये नाम याद रखने आपको, ठीक है, जिससे नाम अगर आप यहाँ पे बताते हो ना इतिहासकारों के कि ये इतिहासकार थे, तो फिर थोड़ा सा वेट पड़ता है क्वेश्चन के अंदर में, और जो प्रोफेसर होता है, जो टीचर चेक कर रहा है आपका, वो नंबर ऐसे ही देता है, फ्री में नंबर लुटाता है, ठीक है। तो आपको नाम याद रखना है। यहाँ पे आगे रंजीत गुहा कहते हैं कि जो कुलीनता के दो प्रकार थे, एक औपनिवेशिक कुलीनता और दूसरा बुर्जुआ राष्ट्रवादी कुलीनता। दो प्रकार की कुलीनता की यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कुलीनता का इतिहास में, जो जो कुलीनता का इतिहास में जनता अर्थात निम्न वर्ग की अनुपस्थिति दिखती है, ठीक है, वो अब्सेंट है। जब आप इतिहास पढ़ते हो, हिस्ट्री पढ़ते हो, तो वहाँ पे निम्न वर्ग जो है हिस्ट्री के अंदर में अब्सेंट है, निम्न वर्ग का जिक्र ही नहीं है। ये रंजीत गुहा द्वारा वहाँ पे प्रश्न किया गया। भारतीय इतिहास लेखन में तीन प्रकृति की आलोचना की गई है, तीन तरह की चीज़ों की आलोचना की गई है। किस किस चीज़ की, तो औपनिवेशिक प्रकृति, ठीक है, राष्ट्रवादी प्रकृति और मार्क्सवादी प्रकृति, तीन प्रकृति हैं, तीनों की आलोचना रंजीत गुहा द्वारा सबाल्टर्न अध्ययन के अंदर में किया गया है। औपनिवेशिक प्रकृति का क्या आलोचना करते हैं वो, तो औपनिवेशिक प्रकृति के अंदर में कहते हैं औपनिवेशिक शासक को अपनी अज्ञानी जनता को ज्ञान प्रदान करने में किसन की सफलता मिली है, मतलब मिशन की सफलता। जो जैसे ये मान के चलते हैं कि एक अज्ञानी शासक है और अज्ञानी जनता है, ठीक है, और ज्ञानी शासक अज्ञानी, मतलब एक तरह का शासक, औपनिवेशिक शासक जो अज्ञानी जनता को ज्ञान प्रदान कर रही है, ठीक है। जैसे मान के चलो यहाँ पे ये क्या कहते हैं कि अंग्रेज आए हमारे यहाँ पे, ठीक है, अंग्रेज आए तो अंग्रेजों ने देखा कि भैया ये तो इनको भारतीयों को आप जो बोलोगे वो मान ले रहे हैं, तो उन्होंने हमारे लिए हमारे जो वो पहले पुराने वाले जो स्कूल स्कूल होते थे, जो पेड़ वेड़ के नीचे में बैठ के पढ़ा रहे होते थे बड़े बड़े पंडित महारथी, जैसे आपने रामायण महाभारत में देखा है गुरुकुल वाले, उन सबको उन्होंने पाबंद कर दिया कि आप इसको बंद कीजिए, इसकी हम वैल्यू नहीं देंगे, मान्यता नहीं है। उन्होंने खुद के अपने स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी खोले, ठीक है, खुद खुद के अपनी शिक्षा संस्थाएं खोले और वो हमें पढ़ाना शुरू कर दिया।
उन्होंने अपनी ज़रूरत के हिसाब से हमें ढाल लिया, ठीक है, कि हमारी ज़रूरत है कि इंग्लिश बोलने वाला बंदा चाहिए, तो अब इंग्लिश बोलने वाला बंदा अगर मैं ब्रिटेन से लाऊं तो ज़्यादा महंगा पड़ेगा, क्यों ना इंग्लिश में इन्हीं को सिखा दूं, यही हमारे लिए सस्ते में काम कर देंगे। तो इस तरीके से तो कहते हैं औपनिवेशिक शासक को अज्ञानी जनता के रूप अज्ञानी जनता को ज्ञान प्रदान करने में मिशन में सफलता हुई, ठीक है। तो ये मान के चलते हैं सबाल्टर्न अध्ययन के अंदर में कि भाई एक शासक, औपनिवेशिक शासक है जिसको कौन कौन मिला, तो अज्ञानी जनता मिली, जिसको जनता को कुछ समझ में नहीं आया कि क्या कर रहे हो, अच्छा क्या खराब, ठीक है। आज के समय भी हम अपनी लैंग्वेज जो हमारी मातृभाषा है उसको हम कम इंपॉर्टेंस देते हैं और इंग्लिश को हम ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, दूसरे की मातृभाषा को हम ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं। रीज़न क्या है, हमें लगता है कि अगर हम दोस्त दो दोस्त दो चार यारों के बीच में अगर हम इंग्लिश में बोलेंगे या फिर किसी और लैंग्वेज में बोलेंगे तो वो हमें समझेंगे पढ़ा लिखा है। अगर हम अपनी मातृभाषा हिंदी में बोलेंगे तो वो लगेगा यार अनपढ़ गंवार है, क्या फ़ायदा, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ों को यहाँ पे बात किया जा रहा है। राष्ट्रवादी प्रकृति की बात करते हैं रंजीत गुहा, तो यहाँ पे कहते हैं सभी कार्यवाहियों को राष्ट्र राज्य के निर्माण के अंग समझती है। मतलब जो भी चीज़ें हो रही हैं, जो भी कार्य घट रहे हैं, राष्ट्रवादी जो राष्ट्रवादी प्रकृति थी वो क्या समझते हैं, वो राष्ट्र राज्य का उसका अंग समझ कर चलते हैं कि ये इसका पार्ट है, जो भी चीज़ें घटती हैं, ठीक है। मार्क्सवादी प्रकृति, मार्क्सवादी प्रकृति के अंदर में कहते हैं जनता के संघर्षों को क्रांति और समाजवादी राज्य और प्रकृति के रूप में प्रस्तुत करती है। देखो जो भी जनता संघर्ष कर रही है, ठीक है, वो ये जनता संघर्ष कर रही है, जनता के ऊपर बीत रहा है। आप फॉर एग्जाम्पल देखो, आज के समय में संसद के अंदर में, लोकसभा राज्यसभा के अंदर में नेता सब मस्त सूट बूट ए सी के अंदर में पहुंचते हैं और ए सी के अंदर में पहुंचकर डिस्कस करते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है, ठीक है, बाहर का तापमान बढ़ रहा है। अरविंद केजरीवाल जी का जो घर है, हमारे दिल्ली के मुख्यमंत्री, अच्छा खासा घर है, पूरे चारों तरफ से पेड़ पौधे से घिरा हुआ है। हमारे प्रधानमंत्री का जो निवास स्थान है वो भी चारों तरफ से पेड़ पौधे से घिरा हुआ है। राष्ट्रपति भवन का जो पेड़ निवास स्थान है वो भी पूरी तरह से एकदम हरियाली से भरा हुआ है। वहाँ पे अगर जाओगे तो आप ना ऐसी सांस लोगे ना तो भी आपको लगेगा कि दो चार आपका दो चार मिनट बढ़ जाएगा। रोज आप अगर वहाँ पे राष्ट्रपति भवन में रहना शुरू कर दो ना, ठीक है, तो आप सिर्फ सांस लेकर अपने दो चार मिनट रोज अपने बढ़ा सकते हो। इस तरह से मान के चलो वो एंटीबायोटिक की तरह काम करेगा आपको वहाँ पे, क्योंकि वो स्वच्छ वातावरण वहाँ पे आसपास में स्वच्छ वातावरण है। पर वही लोग जब लोकसभा राज्यसभा में बैठकर डिस्कस कर रहे होते हैं कि दिल्ली एक गैस चैम्बर के रूप में बदल गया, भैया बदल तो गया पर तुम तो सही हो, बाकी आम लोग स्ट्रगल कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सबाल्टर्न अध्ययन के द्वारा ये कहा गया जनता के संघर्षों को क्रांति और समाजवादी राज्य की प्रगति के रूप में प्रस्तुत की जाती है। भैया संघर्ष तो जनता ने किया, पर आप दिखा रहे हो भैया ये क्रांति है, ये वो है, ये ये है, ऐसा करके ये चीज़ें, ठीक है, समझ में आता है। एक ही एग्जाम्पल इसका अगर मैं बताऊं तो किसान आंदोलन हुआ, किसान आंदोलन के अंदर में जो रूल रेगुलेशन बनाए गए, बनाया किसने, नेताओं ने बनाया, और बनाने वाले नेताओं ने कहा कि हम किसान नेता हैं, ठीक है, बट उन्हें खेती का ए बी सी डी भी शायद आता होगा, मुझे ऐसा लगता नहीं है, कभी देखकर लगा नहीं, ठीक है।
उस कानून को फेस किसको करना है, किसानों को करना है, ठीक है। उस कानून के ऊपर चलना किसको है, किसानों को चलना है। वो कानून सही है या गलत है, कौन फैसला करेगा या किसको नुकसान होगा किसको फायदा होगा, तो किसानों को होगा। अगर सही है तो फायदा होगा, अगर गलत है तो नुकसान होगा, ठीक है। पर बनाया किसने, जो किसान नहीं है, ठीक है। वो उसके ऊपर टिप्पणी कौन कर रहा है, आप अगर कभी उस समय के याद हो आपको, सोशल मीडिया खोलोगे या फिर न्यूज़ खोलोगे तो उस पर कौन स्पेशलिस्ट बैठा हुआ है जो किसान नहीं है, ठीक है, जिसको खेती के बारे में कुछ नहीं आता वो बैठकर वहाँ पे टिप्पणी कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये कहता है कि जनता का संघर्ष को वो क्रांति और उन्नति के तौर पर प्रदर्शित करना यहाँ पे ये दिखाता है सबाल्टर्न अध्ययन के अंदर में, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे कहा जाता है कि नॉर्मली निम्न वर्ग का इतिहास अब्सेंट है पूरे हिस्ट्री के अंदर में से, बाकी सब कुछ देखने को मिलता है। कुलीन वर्ग का इतिहास प्रॉपर प्रॉपर हमें पढ़ाया जाता है, यहाँ पे रंजीत गुहा ने इसके ऊपर में बोला, ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की मैं बात करूँ दोस्तों तो यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन तीसरा क्वेश्चन आता है। तीसरा क्वेश्चन कहता है राष्ट्र और राष्ट्रवाद के उदय के बारे में आधुनिकतावादी सिद्धांतों की विवेचना कीजिए। अब यहाँ पे आधुनिकतावादी मॉडर्न जो थॉट था, थिंकिंग थी, ठीक है, उसके बारे में पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे सबसे पहले विचारक के तौर पे आते हैं एली कड्यूरी, ठीक है, एली कड्यूरी करके एक विचारक हैं, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो एली कड्यूरी क्या कहती हैं राष्ट्र और राष्ट्रवाद को लेकर, राष्ट्रवाद का जो एक सिद्धांत के रूप में माना उन्होंने, एली कड्यूरी ने राष्ट्रवाद को एक सिद्धांत के रूप में माना। राष्ट्रवाद का सिद्धांत उन्नीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में यूरोप में विकसित हुआ, ठीक है, उन्होंने ये मानकर चला एली कड्यूरी ने। जबकि अलग अलग विचारकों के अनुसार इसमें मतभेद है। कुछ विचारक कहते हैं कि राष्ट्रवाद का जन्म अठारहवीं शताब्दी में हुआ, उन्नीसवीं शताब्दी में हुआ, यूरोप में हुआ, अमेरिका में हुआ, इस तरह से चलता है। पर वहीं अगर आप राष्ट्रवादी जो विचारक थे उनके थ्रू अगर पूछो राष्ट्रवाद का इतिहास क्या है, तो कहते हैं राष्ट्रवाद जो है आजन्म है, मतलब वो शुरू से ही लोगों के अंदर में था। ऐसा नहीं है कि अचानक से पैदा हुआ है, सौ साल या दो सौ साल पुराना है, वो शुरू से ही राष्ट्रवाद की भावना रहती है सभी के अंदर में, ठीक है। इसके आगे क्वेश्चन मैं बताऊंगा जब आप पाकिस्तान के बारे में जिक्र करेंगे, ठीक है, तो वहाँ पे मोहम्मद अली जिन्ना से पूछा जाता है कि मुस्लिम लीग जब उन्नीस सौ छह में मुस्लिम लीग बना, ठीक है, तो मुस्लिम लीग की स्थापना के साथ ही क्या पाकिस्तान का नींव रखा गया? तो वो कहते हैं नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, लोगों की गलतफहमी है कि मुस्लिम लीग बना तो पाकिस्तान की नींव रखी गई या पाकिस्तान का विचार आया, ऐसा कुछ नहीं है। जब भारत के अंदर में हिंदुओं का धर्म परिवर्तन करके मुस्लिम बनाया गया, ठीक है, जब वहाँ पे कन्वर्जन हुआ, वहीं से मुस्लिम राष्ट्र का उदय हो चुका था, ठीक है, वहीं से मुस्लिम राष्ट्र का उदय हो चुका था, ये माना गया। वहाँ से पाकिस्तान की नींव रखी जा चुकी थी, ये माना गया। पाकिस्तान शुरू से ही बिलोंग करता था, बस उसे बिलीव करना, उसे सच्चाई के रूप में लाना, ठीक है, वो चीज़ें थी। देखो, बल्ब का आविष्कार हुआ, ठीक है, फ़ोन का आविष्कार हुआ, ऐसा तो था नहीं कि वो दुनिया में था नहीं, दुनिया में सब कुछ था, लोगों को पता था कि ऐसे आविष्कार करना है, बट आविष्कार करने वाला और वो सही टाइम का वेट कर रहे थे, ठीक है। जैसे सही टाइम आया, जब पहले मतलब आज से बीस साल पहले जाओगे तो नोकिया का फ़ोन चला रहे थे, ठीक है, तो ऐसा था नहीं कि विकसित होते होते धीरे धीरे टाइम बीता तो हम आज स्मार्टफोन पे आ गए, एंड्रॉइड फ़ोन पे आ गए, ठीक है, आईफोन चला रहे हैं। तो चीज़ें क्या हैं कि समय के साथ विकसित हुआ, परिवर्तित हुआ, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे अलग अलग लोगों का अलग अलग राष्ट्रवाद को लेकर मानना है। तो एली केडूरी कहती है राष्ट्रवाद क्या एक सिद्धांत के रूप में माना उन्होंने। राष्ट्रवाद का सिद्धांत उन्नीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में यूरोप के अंदर में विकसित हुआ, ये उन्होंने माना। यहाँ पे दूसरे विचारक आते हैं ग्लेनर, ठीक है। यहाँ पे जो भी विचारकों का मैं नाम बताऊँ दोस्तों आप लिख लेना, ठीक है। अगर आपको टाइम मिले तो अपने नोटबुक लेकर साथ में बैठे, जिससे आप उसको अंडरलाइन भी कर सको, लिख भी सको, ठीक है। ग्लेनर ग्लेनर यहाँ पे क्या कहते हैं कि राष्ट्रवाद का उदय क्रांति, कृषि क्रांति, कृषि और औद्योगिक विश्व में रूपांतरण से हुआ। जैसे विश्व के अंदर में कृषि व्यवस्था बढ़ी, ठीक है, औद्योगिक व्यवस्था बढ़ी, उसके साथ में ही राष्ट्रवाद का उदय हुआ। यहाँ पे ये ग्लेनर का मानना था। यह राष्ट्रवाद को नए आर्थिक बलों के संचालन का उत्पादन के रूप में देखते हैं, ठीक है। यह सिद्धांत अनवरत विकास को पर आधारित था। यह अनवरत विकास को करने वाली अर्थव्यवस्था को स्थिर पुरानी व्यवस्था को समाप्त कर दिया गया, ठीक है। मतलब एक नई व्यवस्था को अपनाना, पुरानी व्यवस्था को धीरे धीरे खत्म करना चलता चला गया। जैसे नोकिया के जो फ़ोन आते थे धीरे धीरे वो मार्केट से ख़त्म हो गए, आज हम एंड्रॉयड फ़ोन पे आ गए, ठीक है। धीरे धीरे जो बड़े वाले डब्बे वाले कंप्यूटर होते थे वो धीरे धीरे ख़त्म होते गए, आज हम लैपटॉप पे पढ़ रहे हैं, ठीक है। धीरे धीरे टैबलेट पे पढ़ेंगे और समय के साथ परिवर्तित होता जाएगा। तो मतलब क्या, नई व्यवस्था को अपनाते जाना, पुरानी व्यवस्था का धीरे धीरे समापन की ओर बढ़ना, ठीक है। तो यहाँ पे ग्लेनर आगे क्या कहते हैं कि राष्ट्रवाद की नई अर्थव्यवस्था सामंतवाद पर आधारित थी, ठीक है। सामंतवाद व्यवस्था पर पूरी नई व्यवस्था आधारित थी, ये ग्लेनर का मानना था। यहाँ पे तीसरे विचारक आते हैं दोस्तों, ठीक है, वर्म नैन करके आते हैं, नैर, ठीक है, नैरन करके। तो यहाँ पे तीसरे विचारक कहते हैं कि यह सिद्धांत औपनिवेशिक समाज की व्यवस्था न्याय संगत ढंग से करना करता था, ठीक है। जो ये सिद्धांत है पूरा, ठीक है, आधुनिकता सिद्धांत राष्ट्रवाद के उदय के बारे में, ये कहता है कि ये औपनिवेशिक समाज की व्याख्या करता है और न्याय संगत ढंग से इसकी व्याख्या करता है। यह सिद्धांत आधुनिकतावादी होने के साथ साथ सार्वभौमिकतावादी भी था, ठीक है। पूंजीवाद ने उपनिवेशवाद तथा साम्राज्यवाद को एक प्रणाली के में सर्जन किया, ठीक है, प्रणाली के रूप में माना। राष्ट्रवाद लाने में मध्यम वर्गीय बुद्धिजीवियों का योगदान है, प्रमुख योगदान है, ये नैन का मानना था, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर आप इस क्वेश्चन का आंसर लिख सकते हो, जहाँ पर अलग अलग विचारकों के द्वारा राष्ट्रवाद क्या कहा गया, ठीक है, उनके सिद्धांत क्या थे वो आप बता सकते हो। यहाँ पे मैंने बहुत शॉर्ट में बताया है कि इनके द्वारा ये बताया गया है, और यहाँ पे मैंने सिर्फ तीन विचारक एली, ग्लेनर और नर्न के मैंने विचार को बताया है। आप अगर आप बुक को स्टडी करोगे तो वहाँ पे और भी विचारक है, आप वहाँ पे उनको भी ऐड कर सकते हो, ठीक है, कर सकते हो, करोगे तभी आपका बनेगा, पाँच सौ वर्ड्स के अंदर में इनका आंसर लिख सकते हो, ठीक है, समझ में आता है। चौथे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। चौथा क्वेश्चन कहता है असहयोग आंदोलन में खिलाफत आंदोलन की प्रकृति की भूमिका का व्याख्या कीजिए, ठीक है। अब वो चर्चा करना है इसका कि जो असहयोग आंदोलन था और खिलाफत आंदोलन था, ठीक है, कई बार ना ये जो दोनों वर्ड हैं वो सुनने में सेम लगते हैं कि दोनों वर्ड सेम ही है, पर दोनों के अंदर में बहुत अंतर है, ठीक है। चलो इसके बारे में हम थोड़ा डिटेल में समझते हैं। रफ करते हैं पहले थोड़ा सा, जिससे हमारा स्पेस बने और इसको हम अच्छे से कर सकें। दोस्तों आप सभी स्टूडेंट्स से एक रिक्वेस्ट है, जो भी वीडियो को देख रहे हैं, बहुत सारे बच्चों के कमेंट आ रहे थे, मैसेज आ रहे थे, मुझे रेगुलर कॉन्टैक्ट कर रहे थे स्टूडेंट्स सारे कि मैं वीडियो जल्दी से जल्दी बना सकूं, बट आ, मेरे कुछ प्रॉब्लम्स थी, अपनी प्रॉब्लम चल रही थी, जिसके कारण से मैं टाइम नहीं दे पा रहा था, जिसके कारण से मैं लास्ट ये वीडियो लेकर आया हूँ, जिसका एम एच आई नाइन का अगर आप ये वीडियो पूरा देखते हो तो M H I zero nine जो पूरी है बुक आपका, ऑलमोस्ट आप नाइन्टी परसेंट सिलेबस इसे कवर कर लोगे। अगर फिर भी वीडियो देख रहे हैं और कहीं पे किसी स्टूडेंट को डाउट रहता है, कुछ समझ में ना आए, तो आप एक काम कर सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में जाना, वहाँ पे सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का लिंक दिए हुए हैं, आप डायरेक्टली ज्वाइन करो और वहाँ पे मुझसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ सकते हो और अपने डाउट सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। और रिक्वेस्ट आप सभी स्टूडेंट से ये है, अगर आपको वीडियो वैल्यूबल लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, और शेयर के बगल में एक ज्वाइन का बटन है, आप उससे हमें ज्वाइन भी कर सकते हैं, ठीक है। एंड thanks पे भी कर सकते हैं, अगर आपको कुछ चाहिए, हेल्प करना चाहें हमारे The e nub का, ठीक है, तो आप thanks पे भी कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड आगे मैं बात करूँ चौथे क्वेश्चन का। चौथा क्वेश्चन कहता है असहयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन की प्रकृति, मतलब वो किस प्रकार के थे, उसके ऊपर में हमें चर्चा करना है, उसकी भूमिका क्या थी वो उसके बारे में बात करना है। उन्नीस सौ उन्नीस और उन्नीस उन्नीस सौ उन्नीस के अंदर में, ठीक है, उन्नीस सौ उन्नीस और उन्नीस सौ बाईस के, मतलब उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर बाईस के बीच में भारत में ब्रिटिश शासन का विरोध करना आरंभ कर दिया गया था, ठीक है। मतलब आरंभ तो अठारह सौ सत्तावन से चल रहा था, बहुत समय पहले से चल रहा था, पर मेनली उन्नीस सौ उन्नीस में यह आंदोलन बढ़ गया। रीज़न क्या था कि गांधी जी क्या थे, वो भारत में एंट्री कर चुके थे, ठीक है, और गांधी जी के आने के बाद उस समय कई सारे जो विचार और भी जो अलग अलग लोग आए, उस समय भारत का माहौल ऐसा था कि भाई वो उपनिवेशवाद का विरोध कर रहे थे, बढ़ चढ़ कर विरोध कर रहे थे और सभी लोग पार्टिसिपेट भी कर रहे थे उसके अंदर में, ठीक है। तो जिसके कारण से उन्नीस सौ उन्नीस और उन्नीस सौ बाईस का जो समय था वो ब्रिटिश शासन का विरोध में पूरा बीता। और विरोध करने का सबसे बड़ा हेतु क्या था, खिलाफत और असहयोग आंदोलन आयोजित किया गया, ठीक है।
कांग्रेस और मुस्लिम लीग का एकीकरण हुआ, ठीक है। जो मुस्लिम लीग, जो मुस्लिमों की पार्टी थी, मुसलमानों की पार्टी थी, कांग्रेस पार्टी जो एनी बेसेंट के द्वारा और बाकी अंग्रेजों के द्वारा बनाया गया था, उसका एकीकरण हुआ। जबकि दोनों के अंदर में काफ़ी हद तक मतभेद थे, पर असहयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन के कारण से इनके अंदर में एकीकरण देखने के लिए मिलता है। साथ साथ के अंदर में आंदोलन का कारण की अगर हम बात करें, आंदोलन क्यों हुआ इसके कारण की बात करें तो रॉयलेट एक्ट जो लाया गया था, पंजाब में मार्शल लॉ लाया गया, इसके कारण से। जलियांवाला बाग उन्नीस सौ उन्नीस के अंदर में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, उसके कारण से। हंटर आयोग की स्थापना की गई थी, हंटर आयोग लाया गया था अंग्रेजों के द्वारा, उसके कारण से। डायर की जो नीति थी, डायर की जो कार्रवाई थी, ठीक है, उसको न्यायालय के द्वारा, कोर्ट के द्वारा उचित ठहराया जाना, उसके कारण से, ठीक है। असंतुष्ट भारतीय, जो भारत के लोग थे वो असंतुष्ट थे, और आर्थिक कठिनाइयां, जो भारत के लोग थे उनको आर्थिक कठिनाइयां का सामना करना पड़ा था, जिसके कारण से ये असहयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन की प्रकृति को रचा गया, ठीक है, इसको स्टार्ट किया गया। खिलाफत आंदोलन का मुद्दा क्या था? सबसे पहले इस खिलाफत आंदोलन के मुद्दे को अगर हम समझें तो अंग्रेजों के खिलाफ तुर्क तुर्की जो गठबंधन था, तुर्क है, तुर्की गठबंधन, ठीक है, उसका असंतोष होना, ठीक है, वो खुश नहीं थे अंग्रेजों के खिलाफ जो तुर्की गठबंधन हुआ, ठीक है, उसके कारण से यहाँ पे खिलाफत आंदोलन का शुरुआत होता है। असंतुष्ट भारतीय मुसलमान, जो भारत के मुसलमान थे वो असंतुष्ट थे, जिसके कारण से खिलाफत आंदोलन की शुरुआत होती है। खिलाफत आंदोलन के अंदर में मेनली जो मुस्लिम समुदाय था, इस्लाम को मानने वाले जो लोग थे, वो इसके अंदर में पार्टिसिपेट कर रहे थे। रीज़न क्या था कि अंग्रेजों और तुर्की के बीच में जो हुआ गठबंधन, उसके कारण से, ठीक है, और जो भारतीय मुसलमान थे वो असंतुष्ट थे। अंत असंतुष्ट होने का रीज़न क्या था कि मुसलमानों के अंदर में जो सबसे बड़ा पोस्ट होता है वो खलीफा का पोस्ट होता है, ठीक है, मतलब खलीफा को एक तरह का किंग या फिर प्रोटेक्टर ऑफ the इस्लाम ऐसा करके माना जाता है कि इस्लाम धर्म का वो रक्षक है, ठीक है, वो प्रोटेक्ट कर रहा है इस्लाम धर्म को, ठीक है, उसकी तरह पे माना जाता है और खलीफा को वो पोस्ट दिया जाता है, सबसे हेड माना जाता है। कुछ भी रूल रेगुलेशन, जैसे पोप ईसाई धर्म के अंदर में पॉप लागू करते हैं, वेटिकन सिटी से पॉप के द्वारा जो भी बोला जाता है वो सब लोग मानते हैं। उसी तरह इस्लाम धर्म के अंदर में जो खलीफा होते हैं उनकी बात को मानते हैं। तो यहाँ पे खलीफा को हटा दिया गया था सत्ता से, ठीक है, जिसके कारण से भारतीय मुसलमानों के अंदर में बहुत ज़्यादा रोष था, वो यहाँ पे खिलाफत आंदोलन को सपोर्ट में निकला, ठीक है। खिलाफत आंदोलन के मेन क्या था, यहाँ पे एक रीज़न ये दिया गया कि जो बिलोंग करता है, जो पवित्र सिटी, जो मतलब वहाँ पे डिवाइन सिटी है पूरा मुसलमानों का, मक्का मदीना जिसे हम बोलते हैं, और जो भी इनका जो डिवाइन सिटी है वो वापस से खलीफाओं के यहाँ सौंप देना चाहिए, ठीक है, क्योंकि उस पर किसी और का कब्जा ना हो, उसको जिसका था उसको सौंप दिया जाना चाहिए। इसको भी लेकर भारतीय मुसलमानों के अंदर में काफ़ी ज़्यादा रोष देखने के लिए मिलता है।
खिलाफत समिति बनाई गई उन्नीस सौ उन्नीस के अंदर में, जिसमें अली बंधुओं के द्वारा, अली जो बंधु थे उनके द्वारा इसका लीड किया गया। अली बंधु के अंदर में कौन कौन आते हैं, तो मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद, ठीक है, अफजल खान, ठीक है, अजमल खान और हसरत मोहिनी करके तीन अली ब्रदर आते हैं, अली बंधु आते हैं, ठीक है, जिनके द्वारा खिलाफत समिति उन्नीस सौ उन्नीस का गठन किया गया। ठीक है, समझ में आता है। आंदोलन आंदोलन की जो कामयाबी थी उसके बारे में बात करूं तो अहिंसा का संदेश का प्रसार हुआ कि भैया जो ये आंदोलन कर रहे हैं, हम इतने बड़े खिलाफत आंदोलन कर रहे हैं, इसका मेन मोटिव क्या है, अहिंसा करना, ठीक है, अहिंसा का प्रसार करना। विदेशी जो ब्रिटिश उपाधियां थी, वस्तुएं थी, उसका बहिष्कार करना और स्वदेशी का प्रचार करना, जो भारत के जो स्वदेशी चीज़ें उसका प्रचार करना, ये मेन इसका पूरा कार्यक्रम रखा गया था आंदोलन का। ठीक है, समझ में आता है। ये मैंने खिलाफत आंदोलन आपको समझाया। अब देखो असहयोग आंदोलन, इसका अगर वर्ड से बात करोगे तो मतलब मैं किसी चीज़ में आपका सहयोग नहीं दूंगा। आपने मुझे बोला कि भाई मैंने आपको रूल बनाया कि सभी बच्चों को ये वीडियो पूरी देखनी है और वीडियो अगर वैल्यूबल लगती है तो आप हमारे The e nub के चैनल पे जा सकते हैं, वहाँ पे सब्सक्राइब करेंगे, सब्सक्राइब के बगल में ज्वाइन का बटन है, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं और चाहें तो आप thanks पे भी कर सकते हैं। ये मैंने आपको बोला, ठीक है। आपने बोला कि भैया मेरा असहयोग आंदोलन है आपके लिए, आपके खिलाफ, और मैं इसमें आपका सहयोग नहीं करूंगा, ठीक है। तो खिलाफत आंदोलन आपके खिलाफ रहना, असहयोग आंदोलन उसमें मदद ना करना, ठीक है, दोनों ऑलमोस्ट जो प्रकृति था सेम था, काफ़ी हद तक सेम था। पर खिलाफत आंदोलन का जो मेन आधार देखा गया तुर्की खलीफ खलीफाओं और उनका पवित्र स्थान को लेकर था। पर यहाँ पे जो असहयोग आंदोलन था वो उसका मेन रीज़न क्या था कि भारतीय जो लोग थे असंतुष्ट थे, आर्थिक कठिनाइयाँ बढ़ रही थी, आर्थिक मंदी का दौर चल रहा था भारत के अंदर में, ठीक है। और हंटर आयोग आ चुका था, डायर की जो कार्रवाई थी वो नहीं हुई थी, ठीक है। जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, रॉलेट एक्ट लाया गया, ठीक है। पंजाब में मार्शल लॉ लागू किया गया, जिसके कारण से असहयोग आंदोलन की भूमिका रची गई और गांधी जी के द्वारा इसको लीड किया गया, ठीक है। इसके अंदर में भी जो चीज़ें थी, अहिंसा का प्रचार किया गया कि भैया हमें लड़ाई झगड़ा नहीं करेंगे, ठीक है, अब हम आपकी चीज़ों को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, बट मैं ये चीज़ को नहीं मानूंगा, ये कहा गया, ठीक है, समझ में आता है। जो भी उपाधियां, जो भी सिंगर थे, डायरेक्टर थे, जो भी जैसे भी थे ना लोग, उनको उपाधियां दी गई थी अंग्रेजों के द्वारा, उन सभी उपाधियों को लौटाने का शुरुआत किया गया, ठीक है। और स्वदेशी अपनी चीज़ों को बनाने का शुरुआत किया गया, अपनी चीज़ों को अपनाने का शुरुआत किया गया। अंग्रेज जो भी चीज़ ला रहे थे मार्केट के अंदर में उसको टोटली बहिष्कार कर दिया गया, ये यहाँ पे देखा गया, ठीक है, समझ में आता है। असहयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन आपको समझ में आ गया होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, उन्नीस सौ सैंतीस से लेकर उन्नीस सौ उनचालीस के बीच में कांग्रेस मंत्रिमंडल की उपलब्धियां बताना है। कांग्रेस की क्या उपलब्धियां रही उन्नीस सौ सैंतीस से लेकर उन्नीस सौ उनचालीस के बीच में। अब यहाँ पे देखोगे तो इस समय हमारा देश आज़ाद नहीं हुआ था। हम भारत के अंदर में एक तरह से मतलब अंग्रेजों ने क्या किया था कि एक पार्टी गठन कर दी थी अठारह सौ पिचासी के करीब में कांग्रेस का, ठीक है। और कांग्रेस ने उस समय चुनाव आयोग के अंदर मतलब चुनाव लड़ना लगा, अलग अलग जगह प्रांतों में उनकी विजय हुई, ठीक है। तो उसके बाद उन्होंने कुछ चीज़ें रखी, उनका एक मंत्रिमंडल बना जिसमें उन्होंने कुछ डिमांड रखी कि ये चीज़ें हमें लागू होनी चाहिए, ठीक है। तो वो क्या था, तो बुनियादी हस्तशिल्प शिक्षा, इसको उन्होंने इंपॉर्टेंस दिया, ठीक है। सबसे पहले उन्होंने क्या किया, अखिल भारतीय शिक्षा सम्मेलन का आयोजन किया उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर में, डॉक्टर जाकिर हुसैन के द्वारा ये आयोजित किया गया, डॉक्टर जाकिर हुसैन के द्वारा। मातृभाषा का ज्ञान सब जगह फैले, उसके ऊपर में जोर दिया गया। शिक्षा समस्याओं का एक समाधान है, शिक्षा के अंदर में बढ़ोतरी हो, ठीक है, शिक्षा संस्थाओं की बढ़ोतरी हो, उसके ऊपर जोर दिया गया। बुनियादी हस्तशिल्प, जो मेन जो लोगों के अंदर में स्किल थे, ठीक है, बुनियादी हस्तशिल्प के जो स्किल थे उसके ऊपर में जोर यहाँ पे दिया गया। संयुक्त प्रांत के अंदर में अनेक कैदियों को रिहा करने के ऊपर में जोर दिया गया। जैसे जो भी हिंसा हुई यहाँ सहयोग आंदोलन के अंदर में और अलग अलग आंदोलनों के अंदर में जो हिंसा हो रही थी, ठीक है, तो उन हिंसा के अंदर में बहुत सारे लोगों को कैद किया गया, बंदी बनाया गया। तो संयुक्त प्रांत, जो संयुक्त प्रांत था, संयुक्त प्रांत के अंदर में कौन कौन से आते हैं, तो आज का पश्चिम बंगाल, बांग्लादेश, ठीक है, उड़ीसा, झारखंड, ठीक है, बिहार, ये पूरा जो है संयुक्त प्रांत के अंदर में आता था। तो संयुक्त प्रांत के अंदर के जो कैदी कैद किए हुए लोग थे उनको रिहा करने की मांग की गई, ठीक है। बिहार के अंदर में कानून प्रावधान के मामले के अंदर में जमींदारी समझौते की बात की गई, ठीक है। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान लगान ना चुकाने वाले लोगों को, जो बहुत सारे लोग ऐसे थे जो सविनय अवज्ञा आंदोलन जब चल रहा था तो वहाँ पे नेताओं के द्वारा यह अपील की गई कि आप चीज़ों को करने से मना कर दो, लोगों ने किया तो उसके खिलाफ बहुत सारे लोगों के खिलाफ नोटिस जारी किया गया, उनके खेतों को नीलाम किया कर दिया गया, ठीक है, ऐसे करके बहुत सारी चीज़ें की गई। तो उसको भी वापस बहाल करने के लिए यहाँ पर कांग्रेस मंत्रिमंडल के अंदर में ये चीज़ें रखी गई कि ऐसा हमें करना है। साथ साथ में वेतन के साथ अवकाश मिले, इसके ऊपर में जोर दिया गया मजदूर वर्गों के लिए, ठीक है, मजदूर वर्ग के लिए बेहतर स्थिति का वादा किया गया, ठीक है। रोजगार का बीमा व्यवस्था, रोजगार बीमा व्यवस्था की शुरुआत की जाने की बात की गई, ठीक है। बीमारी एवं वैतनिक बीमारी के ऊपर में अवकाश मिले, छुट्टी मिले, इसके ऊपर में बात की गई। न्यूनतम मजदूरी तय हो, इसके ऊपर में यहाँ पर जोर दिया गया, ठीक है दोस्तों, समझ में आता है। तो ये यहाँ पे मेरे पांच क्वेश्चन हो जाते हैं, ठीक है। आपको टोटल पांच क्वेश्चन ही यहाँ पे सॉल्व करने हैं एक क्वेश्चन पेपर के अंदर में, पर टोटल क्वेश्चन पेपर दो सेगमेंट में बटा हुआ है, ठीक है, दो सेगमेंट में बचा हुआ है बटा हुआ है। तो एक सेगमेंट में से अगर आप तीन करते हो तो दूसरे सेगमेंट में से आपको दो करना पड़ेगा। टोटल आपको पांच क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। अगर इसमें से दो करते हो तो इसमें से तीन करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे टोटल मैंने इस सेगमेंट के पांच क्वेश्चन मैंने बता दिए और अगले सेगमेंट के हम बढ़ते हैं, ठीक है दोस्तों। ये वीडियो ऑलमोस्ट बहुत बड़ी होने वाली है क्योंकि आप मैं बताऊं तो इसके अंदर मैं टोटल सौ क्वेश्चन करने हैं हमें, ठीक है। मैं ट्राई करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को सॉल्व करवाऊं और ऑलमोस्ट कोशिश करूंगा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो उसके ऊपर मैं फोकस करूं दोस्तों, ठीक है। तो अगला मैं क्वेश्चन की ओर बढ़ता हूं। छठा क्वेश्चन आता है हमारा, सविनय अवज्ञा आंदोलन की सफलता और असफलताओं की विवेचना कीजिए। ठीक है, जो सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ तो क्या सफलता रही उसकी, क्या असफलता रहा, उसके बारे में बात करूं तो यहाँ के अंदर में कहा जाता है गांधी जी ने बारह मार्च को उन्नीस सौ तीस, बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को गांधी जी के द्वारा बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को साबरमती आश्रम से अठहत्तर सहयोगियों के द्वारा, ठीक है, डांडी यात्रा की आरंभ करते हैं। और ये यात्रा यात्रा जो होती है चौबीस दिन तक चलती है। टोटल दो सौ चालीस किलोमीटर तय करते हैं ये, ठीक है, दो सौ चालीस किलोमीटर ये अठहत्तर साथियों के द्वारा तय करते हैं। पाँच अप्रैल को ये डांडी पहुंचते हैं, गुजरात के अंदर में एक जगह है डांडी पहुंचते हैं, जिसके कारण से इसको डांडी यात्रा कहा गया। ठीक है, डांडी आंदोलन, डांडी यात्रा कहा गया। छह अप्रैल अगले दिन, नेक्स्ट नेक्स्ट डे, ठीक है, छह अप्रैल को, ठीक है, उन्नीस सौ तीस को ये सुबह सुबह नमक बनाकर नमक बनाकर कानून भंग करते हैं। ठीक है, और इसके साथ ही यहाँ से आवाहन होता है, गांधी जी का आवाहन होता है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हो चुकी है। सविनय अवज्ञा आंदोलन मतलब क्या होता है कि भैया मैं बाइज्जत आपके कानून को मानने से मना करता हूँ, बिना हिंसा किए, अहिंसा के राह पर चलकर, ठीक है, मैं यहाँ पे आपके कानून को नहीं मानूंगा। तो अंग्रेजों ने नमक के नमक उत्पादन के ऊपर में पाबंदी लगा रखी थी कि एक तरह से उनके ऊपर राइट था कि भैया मैं ही नमक सिर्फ उत्पादन करूंगा और किसी को अधिकार नहीं था। पर यहाँ पे गांधी जी ने नमक बनाकर उस कानून को तोड़ा और सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत करी। ठीक है, समझ में आता है। इस वाले क्वेश्चन के अंदर में भी दो सेगमेंट है। ठीक है, यहाँ पे एक तो पूछ रहा है सविनय अवज्ञा आंदोलन की सफलता क्या है, दस नंबर यहाँ पे मान लो, और असफलता क्या है, दस नंबर यहाँ पे मान लो। अगर मैं सफलता की बात करूँ तो सविनय अवज्ञा आंदोलन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एक सफल प्रयास माना जाता है। सफल मतलब राष्ट्रवाद की भावना के लिए, ठीक है, और स्वतंत्रता के लिए एक बहुत बड़ा कदम के तौर पे देखा गया। उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव में कांग्रेस की विजय के रूप में दिखाया गया। अगर हुआ आंदोलन सफल हुआ असफल हुआ वो बात की बात है, पर जो उन्नीस सौ सैंतीस का जो चुनाव हुआ उसके अंदर में कांग्रेस का बहुत बड़ा रोल देखने के लिए मिलता है। चुनाव विजय करता है, जीतता है, और कांग्रेस का जो प्रसार होता है वो पूरे भारत के अंदर में फैल जाता है। ठीक है, हर एक बच्चा, हर एक आदमी कांग्रेस को चाहने लगता है, क्योंकि वो सविनय अवज्ञा आंदोलन के अंदर के अंदर में एक्टिव पार्टिसिपेट कर रहा था, जिसके कारण से कांग्रेस का जो अधिक क्रांतिकारी हुआ, जो कांग्रेस का जो स्वरूप था वो क्रांतिकारी स्वरूप के रूप में बदल बन गया। जैसे कि कांग्रेस को स्टार्टिंग से देखा गया कि इसको किसने बनाया, तो अंग्रेजों ने बनाया। तो लोग ये देखते थे कि अंग्रेजों के द्वारा ही इनका बनाया हुआ वो है और उन्हीं के लिए वो काम करता है, इस तरह से देखते हैं। पर सविनय अवज्ञा आंदोलन के अंदर में कांग्रेस को देखने के बाद लोगों के अंदर में ये लगा कि कांग्रेस का अब स्वरूप चेंज हुआ है, वो क्रांतिकारी बन चुका है। ठीक है, समझ में आता है। असफलता की अगर मैं बात करूं तो उन्नीस सौ बत्तीस के अंदर में औपनिवेशिक सरकार के द्वारा आंदोलन का दमन किया गया। ठीक है, जनता की ओर से नैतिक वैचारिक जीत हुई। ठीक है, जनता के ऊपर भारी प्रभुत्व का जनता के ऊपर भारी प्रभुत्व स्थापित हुआ।
ठीक है, कांग्रेस समर्थक युवा निराश हुए, जो कांग्रेस को समर्थन कर रहे थे, क्योंकि बीच में ही आंदोलन को खत्म कर दिया गया, उसके कारण से युवा बहुत हद तक नाराज हुए। अंग्रेजों द्वारा आंदोलन को महत्वपूर्ण माना गया, अंग्रेजों ने इसको एक्सेप्ट किया कि भाई आंदोलन तो इंपॉर्टेंट था तुम्हारा, ठीक है, इस तरह से एक्सेप्ट किया। राजनीतिक कैदियों को मुक्त किया गया, जो भी पॉलिटिक्स बंदी बनाए गए थे उनको मुक्त किया गया। किसानों की जमीनों को शीघ्र नहीं, मतलब जैसे वो किसानों, बहुत सारे किसान थे जिन्होंने बोला कि भैया मैं लगान नहीं दूंगा, सबने अवज्ञा आंदोलन के अंदर में, तो उनकी ज़मीनों को बंदी रख लिया गया, ठीक है, उनकी ज़मीनों पर कब्जा कर लिया गया सरकार के द्वारा, तो उनकी ज़मीनों को शीघ्र उन्हें वापस नहीं दिया गया, उसमें बहुत लंबा टाइम लगा और एक लंबे समय के बाद उनकी ज़मीनों को उन्हें वापस दिया गया। ठीक है, समझ में आता है। अगला मैं क्वेश्चन की बात करूँ यहाँ पर, तो अगला क्वेश्चन आता है महिलाओं का सार्वजनिक जीवन में लाने में गांधीवादी आंदोलन की भूमिका। अब देखो महिलाओं के जीवन में अभी मतलब हमारे घर में, हमारे देश के अंदर में क्या है, हम शुरू से ये मानकर चलते हैं कि महिलाएं क्या घर के अंदर में रहती हैं, घर का काम करती हैं, घर का एक बेस्ट हम इस तरह से मानकर चलते हैं। पर महिलाओं का सार्वजनिक जीवन, सार्वजनिक जीवन क्या, जो बाहर की ज़िंदगी होती है, जो से हम बाहर रह रहे हैं, तो एक तो पर्सनल लाइफ हो गया जो हम घर के अंदर में हमारी फैमिली के साथ में, सार्वजनिक जीवन क्या जो समाज के लिए हम जी रहे होते हैं, ठीक है। तो सार्वजनिक जीवन के अंदर में गांधीवादी आंदोलन का क्या स्वरूप था, तो बीसवीं शताब्दी के अंदर में अनेक महिलाओं महिलाएं संगठन का निर्माण हुआ, ठीक है, अलग अलग संगठन बने जिसके अंदर में भारत महिला, महिला सभा, ठीक है, प्रयाग महिला समिति, ठीक है, इस तरह के कई सारी महिला संगठन बना जिसके अंदर महिलाओं को जोड़ा जाने लगा, ठीक है, महिलाओं को उसके अंदर में ऐड किया गया कि भैया आप भी, बहिना आप भी आइए, ऐसा करके, ठीक है, भैया नहीं बहिना। राजनीतिक कार्यों के प्रति सम्मान दिया दिखाया जाने लगा कि भैया अगर आप कोई काम करते हो, बहना आप कुछ काम करते हो तो आपको सम्मान मिलेगा, ये उनके मन में रखा गया। सार्वजनिक जीवन के लिए व्यक्तिगत जीवन का त्याग महिलाओं ने करना शुरू कर दिया, ठीक है। उन्होंने बहुत सारे लोगों ने, महिलाओं ने क्या किया, एग्जाम्पल बनी राष्ट्र के अंदर में, उन्होंने सार्वजनिक जीवन को इतना इंपॉर्टेंट माना कि उन्होंने अपने व्यक्तिगत जीवन का त्याग कर दिया। शादी नहीं करी, बच्चे नहीं हुए, बच्चे नहीं किए, ठीक है, फैमिली को छोड़ दिया, पूरा देश के लिए समर्पित हो गई, इस तरह से चीज़ें चलने लगी। उसके एक आप मान के चलो तो सुचेता कृपलानी जो आंदोलन के अंदर में सक्रिय भूमिका निभा रही थी, उन्होंने भी महिलाओं को बहुत ज़्यादा गांधीवादी तरीके से आकर्षित किया, ठीक है। सत्याग्रह की जो नीति थी उसके अंदर में महिलाओं का विश्वास भरना, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, ये देखा गया। असहयोग आंदोलन में महिलाओं का जेल जाना भी यहाँ पे नोट किया गया कि महिलाएं भी जेल जा रही हैं सार्वजनिक सत्या सत्याग्रह आंदोलन के अंदर में, ठीक है, असहयोग आंदोलन के अंदर में वो जेल जाना। उन्नीस सौ बीस और उन्नीस सौ बाईस के अंदर में, ठीक है, महिलाओं को भी मतलब महिलाओं का आंदोलन जो था, महिलाओं का भाग लिया गया। अम्मन बी अम्मन करके एक महिला थी, ठीक है, उनके बच्चे जो थे जेल में चले गए थे। मौलाना अली और शौकत अली करके दो बच्चे थे उनके, जेल में गए थे। बी अम्मन करके एक महिला थी, उनकी एज ऑलमोस्ट साठ साल से ऊपर थी, ठीक है, और उनके दो बच्चे थे जो जेल में चले गए थे। उन्होंने क्या किया, एक्टिव रूप से आंदोलन में पार्टिसिपेट किया, ठीक है।
<coughs> वो पर्दा प्रथा का विरोधी विरोधी थी, जो महिलाओं के अंदर में पर्दा प्रथा चलता था उसके वो खुलकर विरोध में आई। अपने पुत्रों के लिए वो राजनीति करने लगी, ठीक है। और वो साठ साल के वर्ष में उन्होंने आंदोलन में पार्टिसिपेट किया और बहुत सारी महिलाओं के लिए वो प्रेरणा स्रोत बनी, ठीक है। और अहमदाबाद अधिवेशन के अंदर में अधिक से अधिक महिलाओं ने भाग लिया उनके इस कदम के बाद, ठीक है। असहयोग आंदोलन में पतियों के जेल जाने के बाद महिलाओं ने उस आंदोलन का कार्यभार संभाला। इवन दो गांधीवादी विचारधारा के अंदर में गांधी जी आदमियों से ज़्यादा महिलाओं पे विश्वास कर रहे थे, क्योंकि जो भी आंदोलन चल रहे थे वो अहिंसक आंदोलन थे जिसमें महिलाएं बहुत ज़्यादा संयम के साथ उस आंदोलन को आगे बढ़ा रही थी, पर पुरुष ऐसा नहीं कर पा रहे थे कई जगह पे, ये देखा गया दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। तो सातवां क्वेश्चन आपका इस प्रकार से हो जाएगा। आठवें क्वेश्चन की बात करूं तो यहाँ पे उन्नीस सौ पैंतालीस के बाद जन आंदोलनों के विभिन्न रूपों में व्याख्या कीजिए। यहाँ पे ये क्वेश्चन बनता है कि उन्नीस सौ पैंतालीस के बाद जो जन आंदोलन हुए वो किस प्रकार से हुए, उसकी हमें व्याख्या करनी है। तो यहाँ पे I N A जो I N A था उनके बंदियों को मुक्त कराने का अभियान रखा गया सबसे पहले उन्नीस सौ पैंतालीस के बाद में, ठीक है। उन्नीस सौ पैंतालीस उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आज़ाद हुआ, तो उन्नीस सौ पैंतालीस में जो I N A के बंदी थे, ठीक है, जैसे सुभाष चंद्र बोस के जो वो लोग थे, I N A के जो बंदी बनाए गए उनको आज़ाद करने का प्रथम लक्ष्य रखा गया। मेनली यहाँ पे तीन पार्ट में हम तीन संघर्षों के अंदर में हम इसको पढ़ते हैं। तो पहले संघर्ष के अंदर में I N A के जो लोग थे उनको इक्कीस नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को घटित हुआ, ठीक है। उनके द्वारा जो भी मुकदमा चलाया जा रहा था I N A के लोगों पे, उसको वापस लेने के ऊपर में जोर दिया गया। वापस किस तरह से लिया जा सकता है उसके ऊपर में रणनीति बनाई जाने लगी, ठीक है। यह संघर्ष हिंदू और मुस्लिम छात्रों का होगा ये मानकर चल रहे थे, पर दोनों के अंदर में एकीकरण देखने के लिए मिलता है, ठीक है। जुलूस से प्रारंभ हुआ, ठीक है, कैसे जुलूस निकाला गया ये सारी चीजें देखने के लिए मिलता है। उन्होंने डलहौजी स्क्वायर कोलकाता की सरकार पर गद्दी के पर अधिकार कर लिया, ठीक है। जैसे पता है कि ये I N A के छात्रों का पूरा जो आज़ाद हो उन्नीस सौ पैंतालीस के अंदर में, जैसे I N A के जो कैदी लोग थे उनको आज़ाद करने के लिए पूरा एक ना स्वरूप तैयार किया गया। टोटल हम इसको तीन पार्ट में हम डिवाइड करते हैं। तो पहले पार्ट के अंदर हम पढ़ रहे हैं कि कुछ हिंदू मुस्लिम छात्र थे जिन्होंने क्या किया, जुलूस का आयोजन किया, प्रदर्शन का आयोजन किया, आंदोलन का आयोजन किया, और इसके अंदर में जो डलहौजी की पूरा स्क्वायर जो कोलकाता स्क्वायर था उसके ऊपर में उन्होंने अधिकार किया। उसको अधिकार करने के बाद तहस नहस किया, बहुत ज़्यादा नुकसान किया, ठीक है। पुलिस कार्रवाई के अंदर में छात्रों की मृत्यु हुई, इसके विरोध में भी उन्होंने प्रदर्शन किया, ठीक है। तो ये पहला प्रथम संघर्ष के तौर पर देखा गया। दूसरा संघर्ष की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे दूसरा जो संघर्ष था, दूसरे संघर्ष ग्यारह फरवरी को स्टार्ट होता है, जिसमें I N A अधिकारी, ठीक है, राशिद अली पर अदालत के निर्णय अदालत के द्वारा निर्णय सुनाया गया, जिसमें मुस्लिम लीग, कांग्रेस और कम्युनिस्ट पार्टी छात्रों ने जुलूस निकाला, ठीक है, उसके निर्णय के खिलाफ में प्रदर्शनकारियों पर लाठीचार्ज हुआ और कैद में लिया गया पुलिस के द्वारा।
इस घटना से देश में एकता स्थापित हुई। लोगों ने अब देखा कि भाई बच्चों के ऊपर में इस तरह से हो रहा है, ये बच्चे गलत नहीं कर रहे थे, ये नहीं कर रहे थे, तो बहुत सारे लोग जो थे वो एकता की भावना से देखने लगे और आपस में जुड़ने लगे, तो देश के अंदर में एकता स्थापित हुई, ये यहाँ पर देखा गया। सरकार के विरोध में देश भर में बैठक स्टार्ट हुई, मीटिंग्स बना बुलाने लगे, कई सारे संगठन बनाए गए, ठीक है, जो सरकार के विरोध में यहाँ पे बोलने लगी। तीसरा <clears throat> तीसरा अगर मैं संघर्ष की बात करूं तो यहाँ पे तीसरा संघर्ष आता है अठारह फरवरी उन्नीस सौ छियालीस को, ठीक है, अठारह फरवरी उन्नीस सौ छियालीस, ठीक है। यहाँ पे तीसरा संघर्ष की अगर मैं बात करता हूँ तो तीसरा संघर्ष के अंदर में आता है रियल इंडियन नेवी का, ठीक है, रियल इंडियन नेवी का विद्रोह, ठीक है, गलत व्यवहार को लेकर, ठीक है, ग्यारह सौ नाविक जो थे रियल इंडियन नेवी के, उन्होंने विद्रोह हड़ताल पर आ जाते हैं, ठीक है। और नक्सलीय अपमान, ठीक है, नक्सलीय अपमान मतलब क्या होता है, जो नस्ल को लेकर अपमान किया जाता है या फिर खराब खाने से संबंधित जो टिप्पणी थी उसको लेकर ये विद्रोह विद्रोह दर्ज कराते हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये तीसरा संघर्ष के तौर पर देखा जाता है। नॉर्मली इस क्वेश्चन के अंदर में पूछा गया उन्नीस सौ पैंतालीस के बाद जन आंदोलन के विभिन्न स्वरूप, किस प्रकार के जन आंदोलन किस किस प्रकार के हो रहे थे, वो हमें यहाँ पे बताना था। तो यहाँ पे तीन संघर्ष में मैंने बताया। पहला संघर्ष जो था वो इक्कीस नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस में स्टार्ट होता है, जब I N A के जो बंदी थे उनको छुड़ाने को लेकर हिंदू मुस्लिम छात्रों द्वारा कोलकाता के स्क्वायर को कब्जा करना, ठीक है, जो वहाँ पे डलहौजी स्क्वायर कोलकाता था उसके गद्दी पे अधिकार कर लेना, पुलिस के द्वारा दो स्टूडेंट्स की मृत्यु हो जाना, ठीक है। तो यहाँ पे पूरा प्रदर्शन चलता है और ये आगे किस तरह से इसका स्वरूप बढ़ता है तीन स्टेज के अंदर में, वो मैंने आपको यहाँ पे बताया है दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। दो सेकंड का ब्रेक लूंगा मैं, थोड़ा सा पानी पीता हूँ, जिसके बाद मैं आपको आपको बताता हूँ। दोस्तों ऑलमोस्ट मैं बताऊँ अभी तो अभी आपका डेट है चार अगस्त, ठीक है, टाइम बज रहा है ग्यारह बज के चालीस मिनट, ठीक है। अभी हमारा एक क्वेश्चन पेपर भी सॉल्व नहीं हुआ है, ठीक है, ऑलमोस्ट एक घंटे से ज़्यादा की वीडियो बन गई है। बहुत सारे स्टूडेंट्स रिक्वेस्ट कर रहे होते हैं सर वीडियो बनाओ वीडियो बनाओ। दोस्तों नॉन स्टॉप डेढ़ घंटे एक घंटे से मैं बोल रहा हूँ, मान के चलते एक घंटे की वीडियो बनी, ठीक है, एक घंटे की वीडियो बनी, नॉन स्टॉप साठ मिनट से मैं बोल रहा हूँ। और ऑलमोस्ट इस वीडियो को ख़त्म अगर मैं सही तरीके से करूँ, जिस तरीके से अभी तक मैं बता रहा हूँ आपको, चार घंटे से ऊपर की वीडियो बनेगी या फिर दो घंटे से ऊपर की वीडियो हम मान के चलते हैं, दो से तीन घंटे की वीडियो बनेगी। गले में बुरी तरह से दर्द हो जाता है, ठीक है, I can't explain. और वन गो में मुझे बनाना होता है वीडियो, सबसे बड़ी बात ये होती है दोस्तों। और सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ मेरे लिए क्या होता है कि आपके लिए मैं इतना कर रहा हूँ, ठीक है, तो मुझे सेम आगे से वो रिस्पॉन्स भी दिखे कि आप Ma History के स्टूडेंट हो, आपने रिस्पॉन्सिबल के साथ, रिस्पॉन्सिबल स्टूडेंट के साथ आपने स्टडी किया और वीडियो अगर वैल्यूएबल लगा तो आपने फीडबैक दिया कि हाँ अच्छा है, ये पोर्शन मुझे अच्छा लगा, ये पोर्शन मुझे समझ में आया, ये पोर्शन समझ में नहीं आया, तो उसके हिसाब से हम भी हार्ड वर्क करते हैं। बट उस हिसाब से अगर रिस्पॉन्स नहीं दिखता फिर वर्क करने का मन नहीं करता दोस्तों, ठीक है। सिंपल सा मेरा लॉजिक ही रहता है, ठीक है। कई सारे वीडियोज़ जो मैंने बनाया नहीं उसका एक रीज़न ये भी है, ठीक है, क्योंकि फीडबैक मुझे सामने से वो नहीं दिखता है, ठीक है। आगे मैं बात करूँ क्वेश्चन नंबर नाइन जो हो रहा है उसको तो बोलते हैं, बट अभी अब एग्ज़ाम है आपका, तो सभी स्टूडेंट्स को एग्ज़ाम के लिए ऑल the best अभी से, ठीक है। कहीं पे भी किसी को कोई डाउट होता है आप बेझिझक कमेंट कीजिए, I will help you, ठीक है। और कोशिश करूँगा आपको अच्छे से अच्छे समझा सकूँ, अच्छे से तरीके से समझा सकूँ, जिससे आपका अच्छे नंबर आए आपके एग्जाम में और आप आपका फ्यूचर ब्राइट हो, ठीक है। नोवा क्वेश्चन की मैं बात करूँ, नोवा क्वेश्चन के अंदर में हम कहते हैं राष्ट्रवाद और किसानों के बीच में संबंध के बारे में विभिन्न इतिहासकारों के मतों की विवेचना कीजिए, ठीक है। अब राष्ट्रवाद और जो किसान थे उनके संबंध को लेकर, अब यहाँ पर देखो <clears throat> राष्ट्रवाद जो लोग थे वो किसानों के बीच में कैसे गए, ठीक है। तो वहाँ पे चंपारण आंदोलन से हम स्टार्ट करते हैं। गांधी जी भारत के अंदर में आए, ठीक है। तो भारत के अंदर में किसानों के द्वारा, ठीक है, किसानों के द्वारा जबरदस्ती नील की खेती की जाती थी। किसकी खेती की जाती थी? नील की, ठीक है। नील की खेती की जाती थी। नील होता है ना, नीला वाला नील, ठीक है, नील की खेती की जाती थी। एक ट्वेल्थ के अंदर में एक चैप्टर है जिसका नाम है इंडिगो, ठीक है, चैप्टर है इंग्लिश के अंदर में जिसका नाम है इंडिगो, इंडिगो करके ऐसा करके चैप्टर है। <clears throat> Gandhi ji Bharat आए, भारत आने के बाद कुछ किसानों के द्वारा चंपारण के अंदर में, बिहार के चंपारण के अंदर में नील की खेती अंग्रेजों के द्वारा जबरदस्ती कराई जाती थी। और नील की खेती के अंदर में क्या होता था, अगर एक किसान अपने खेत में एक बार अगर नील की खेती उपजा दिया तो उसका जो ज़मीन है वो बंजर हो जाता था। बंजर मतलब क्या, उस पर कुछ भी उग नहीं सकता। और अगर नील की खेती किसान नहीं कर रहा है तो किसानों को बहुत भारी, ठीक है, टैक्स चुकाना पड़ता था, कर चुकाना पड़ता था, किसान दे नहीं पा रहा। अब किसान टैक्स चुकाने के लिए क्या करता था, जमींदारों से, ठीक है, ऊंचे ब्याज पर वो पैसे लेता था, उधार लेता था, ब्याज पे पैसा लिया, ठीक है, ब्याज पे पैसा लिया, फसल बोया पर फसल पूरा नहीं हो पाया, टैक्स ज़्यादा है, टैक्स चुका नहीं पा रहा, ठीक है। तो अगर टैक्स चुका नहीं पा रहा तो ज़मीन अंग्रेजों की हो जाती थी, ठीक है, ज़मीन को नीलाम कर दिया जाता था। और अगर वो टैक्स चुका भी दे रहा है, अगर चुका नहीं पा रहा तो शर्त ये रहती थी कि नील की खेती कर लो, फिर इतने अमाउंट के बाद आपका क्या खेत आपको दे दिया जाएगा। तो इस तरीके से मजबूर किया जाता था नील की खेती करने के लिए, ठीक है। तो गांधी जी को जब ये पता चलता है, गांधी जी को चंपारण बुलाया जाता है, गांधी जी आते हैं और अंग्रेजों के खिलाफ वो एक आंदोलन शुरुआत करते हैं। और फर्स्ट टाइम गांधी जी को जो आम जनता की पावर होती है वो समझ में आती है कि कितना पावर है। जब अंग्रेजी सरकार जो होती है, अंग्रेजी हुकूमत होती है, वो पीछे हट जाती है और गांधी जी को गिरफ्तार करती है, पर गिरफ्तार करने के बाद जब कोर्ट ले जाती है, ठीक है, तो वो गांधी जी को छोड़ देते हैं। कोर्ट का जो वर्डिक्ट होता है वो लोगों को अंदर में उत्साह भर देता है कि हम भी यहाँ पर लड़ सकते हैं, ठीक है, हमारी आवाज़ को भी कोई सुनेगा, हम किसी गुलाम नहीं हैं, ठीक है, हम चाहें तो जीत सकते हैं। ये किसानों के अंदर में एक भावना आ जाती है, ठीक है। तो वहाँ से किसान संगठन का निर्माण होता है, बहुत सारे संगठन बनते हैं, ठीक है, उनके अंदर में जोश आत्मविश्वास आ जाता है, तो वो अलग अलग जगह मुकदमे लड़ते हैं, अलग अलग जीतते हैं, ठीक है, न्यायिक प्रक्रिया का सामना करते हैं। तो इस तरह से चल के यहाँ पे किसान आंदोलन, ठीक है, यहाँ पे राष्ट्रवाद और किसान के बीच में संबंध को हम देखते हैं दोस्तों, ठीक है। समझ में आया होगा आपको, बेसिक चीज़ें मैंने बताया, बुक के अंदर में थोड़ा डिफरेंट आंसर दे रखा है, आपको समझ में आया वो मैंने यहाँ पे आपको समझाया है, ठीक है। आगे मैं बात करूँ दोस्तों तो यहाँ पर आपका जो क्वेश्चन पेपर है ये इंग्लिश का आपका दो हज़ार अठारह का दिसंबर का क्वेश्चन पेपर है, ठीक है। तो हमें तो चाहिए हिंदी मीडियम का, ये रहा आपका दिसंबर दो हज़ार अठारह का। M H I zero nine अगला क्वेश्चन पेपर हम स्टार्ट करते हैं। M H I zero nine आपका क्वेश्चन पेपर हो गया, बुक का नाम हो गया आपके भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, दो हज़ार अठारह दिसंबर का क्वेश्चन पेपर है। टोटल टाइमिंग तीन घंटे की है, टोटल नंबर सौ नंबर का क्वेश्चन पेपर है। हमें पांच क्वेश्चंस का आंसर देना है। टोटल दस क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। दस क्वेश्चन का दो सेगमेंट में बटे होते हैं, सेगमेंट वन और सेगमेंट टू। अगर आप सेगमेंट फर्स्ट से तीन क्वेश्चन करते हो तो सेगमेंट टू से आपको दो क्वेश्चन करने होंगे, और अगर सेगमेंट फर्स्ट से दो क्वेश्चन करते हो तो सेगमेंट टू से यहाँ पे तीन क्वेश्चन करने होंगे। टोटल यहाँ पे पांच क्वेश्चन करने हैं। यहाँ पर आपको वर्ड लिमिट के अंदर में आंसर लिखना है। टोटल वर्ड लिमिट कितना है तो पाँच सौ वर्ड का वर्ड लिमिट है, और ये आपको हमेशा फोकस में रखना है। आपको ये नहीं देखना है कि बीस नंबर का क्वेश्चन पेपर है तो बीस नंबर बीस नंबर का क्वेश्चन पेपर है तो यहाँ पे दस पेज भरना है, पाँच पेज भरना है, ये नहीं फोकस करना है। आपको फोकस क्या करना है कि पाँच सौ वर्ड में है तो पाँच सौ वर्ड के अंदर में ही लिखना है एक क्वेश्चन को, ठीक है, समझ में आता है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का अगला क्वेश्चन पेपर। दोस्तों ये वीडियो बहुत रियली बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं जब इस वीडियो के लिए तैयारी कर रहा था तो आपका M H I zero nine के अंदर में टोटल थर्टी फाइव लेसन है, और पाँच साल के क्वेश्चन पेपर को पढ़ने के बाद ऑलमोस्ट आप थर्टी फाइव लेसन से गुजर जाते हो, एक एक लेसन से पढ़ लेते हो, ठीक है। ऑलमोस्ट आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थर्टी फाइव lesson के देख लेते हो और बहुत हद तक आपका जो सिलेबस है वो कवर भी हो जाता है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन हमारा आ जाता है दोस्तों, उन्नीस सौ बीस और उन्नीस सौ तीस के दशक में क्रांतिकारी राष्ट्रवादियों की विचारधारा और गतिविधियों का वर्णन कीजिए। जो राष्ट्रवादी थे, क्रांतिकारी राष्ट्रवादी थे, उनकी क्या विचारधारा थी, इसको इसकी बात कर रहा है। तो उन्नीस सौ बीस के दशक में भारी आर्थिक मंदी का दौर चल रहा था, ठीक है। श्रमिकों का जीवन कष्टमय था, जो मजदूर वर्ग था वो कष्टमय जीवन जीत रहे थे। नए मजदूर संघ का उदय हो रहा था, जो मजदूर संघ है, नए नए मजदूर संघ का, ठीक है, ये यहाँ पे उदय हो रहा था। <coughs> भारत के लोगों का साम्यवादी की तरफ झुकाव था, ठीक है, साम्यवादी विचारधारा की तरफ झुकाव था। उन्नीस सौ छब्बीस से लेकर उन्नीस सौ उनतीस में युवा आंदोलन का दौर चालू था, ठीक है। युवा आंदोलन, अलग अलग युवा संगठन बनाया जा रहा था, युवा आंदोलन का दौर चल रहा था, जिसमें पुनः स्वतंत्रता, पुनः सामाजिक और पुनः परिवर्तन, ठीक है, आर्थिक परिवर्तन परिवर्तन की मांग युवा आंदोलन के अंदर में उठाया जा रहा था, ठीक है। पुनः स्वतंत्रता मतलब क्या, पूरी तरह से स्वतंत्रता, पूरी तरह से सामाजिक, ठीक है, डिपेंडेंसी और पूरी तरह से आर्थिक परिवर्तन हो, इसके ऊपर में आंदोलन युवा आंदोलन के अंदर में उठाया जा रहा था। आगे मैं बात करूं तो इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया लीग के तौर पर स्थापित किया गया, जिसके अंदर में आ, मतलब इंडिया को आगे बढ़ाया गया, जिसके अंदर पंडित जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस जैसे व्यक्तिगत शामिल हुए। जो ट्रेड यूनियन आंदोलन का विकास हुआ, ट्रेड यूनियन जो व्यापार संगठन थे उनका विकास हुआ। मजदूरों के बीच में उग्र चेतना का विकास हुआ। उग्र चेतना मतलब क्या, कि वो भी उनके हक के लिए कोई लड़ रहा है या वो भी अपने हक को आगे प्रदर्शित कर सकते हैं, इस तरह की चेतना का विकास हुआ। तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस को साइमन कमीशन बॉम्बे पहुंचता है। तीन फेब <clears throat> उन्नीस सौ अट्ठाईस को साइमन कमीशन बॉम्बे पहुंचता है। उसके बाद साइमन आयोग के आगे हड़ताल से स्वागत की जाती है। साइमन आयोग जैसी बॉम्बे पहुंचता है, हड़ताल बॉम्बे के अंदर में अनाउंस किया जाता है। और साइमन लाहौर में साइमन कमीशन के विरोध में प्रदर्शन होता है। ऑलमोस्ट पूरे भारत के अंदर में प्रदर्शन यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है, <coughs> ठीक है। इसी तरह से आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को भगत सिंह के द्वारा असेंबली में बम फेंका जाता है, ठीक है। और तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दे दी जाती है, ठीक है। लाला लाजपत राय जब ये लाहौर के अंदर में प्रदर्शन हो रहा था साइमन कमीशन के आगमन पे, ठीक है, तो लाला लाजपत राय के ऊपर में लाठी चार्ज होता है, मतलब वहाँ पे जो प्रदर्शनकारी होते हैं उनके ऊपर में लाठी चार्ज होता है पुलिस के द्वारा, और पुलिस की लाठी खाकर लाला लाजपत राय की मृत्यु हो जाती है। और इस हत्या के लिए, ठीक है, आ, <clears throat> इस हत्या के प्रतिशोध में जेपी साइट्स की हत्या की जाती है। जेपी साइट्स नामक जो व्यक्ति होता है, जो अंग्रेजी अधिकारी था, उसकी हत्या कर दी जाती है, ठीक है। और आगे चलकर आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस में, अगले साल नेक्स्ट ईयर में, ठीक है, भगत सिंह के द्वारा असेंबली में बम फेंक दिया जाता है और राजगुरु, सुखदेव, भगत सिंह को फांसी चढ़ा दी जाती है दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरह उन्नीस सौ बीस से लेकर उन्नीस सौ तीस के दशक में क्रांतिकारी राष्ट्रवादी की विचारधारा गतिविधि इस तरह से चल रही थी। ये गतिविधियां यहाँ पर होती हैं दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है।
अगले क्वेश्चन की मैं बात करूं <clears throat> तो भारतीय राष्ट्रवाद के प्रति मार्क्सवाद दृष्टिकोण की विवेचना। मार्क्सवाद दृष्टिकोण ने भारतीय राष्ट्रवाद को किस प्रकार से देखा, इसके बारे में हम बात करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैं बात करूँ तो मार्क्सवाद विद्वान, जो मार्क्सवाद विद्वान थे वो आर्थिक और वर्गीय विभेद पर ध्यान केंद्रित करते हैं। ठीक है, आर्थिक और वर्गीय विभेद किस तरह से वर्गों में बटा हुआ है भारत, उसके बारे में वो ध्यान केंद्रित करते हैं। औपनिवेशिक परिप्रेक्ष्य की आलोचना करते हैं वो। ठीक है, भारत हमेशा एक राष्ट्र नहीं था, वो ये मानकर चलते हैं। वो ये कहते हैं कि बल्कि एक रा, ऐसा राष्ट्र है जो आधुनिक समय में बना। शुरू से वो राष्ट्र नहीं था, आधुनिक समय में भारत आगे चलकर राष्ट्र बना, ये <coughs> मार्क्सवादियों का मानना था। भारत में पूंजीवादी की ओर अग्रसर, भारत का जो रुख था पूंजीवाद की ओर अग्रसर था। सामंतवाद का पतन हो चुका था भारत के अंदर में और बुर्जुआ वर्ग का आरंभ था। ये एम एन राय करके एक मार्क्सवादी विद्वान थे, उनका ये मानना था। ठीक है, यहाँ पर साथ साथ में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का मूल चरित्र, जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ उसका मूल चरित्र रखते हैं लोग, सामने रखते हैं। आर पी दत्त के द्वारा मूल चरित्र सामने रखा जाता है, जिसके अंदर में पुराने रूढ़िवादी जो लोग होते हैं उसके बारे में बोलते हैं कि भारतीय लोग जो थे पुराने रूढ़िवादी थे। ठीक है, और सामंती ताकतों को हटाने में राजवाड़ों का विद्रोह था। ठीक है, मतलब सब अपने स्वार्थ के लिए वहां पर वो पार्टिसिपेट कर रहे थे। ठीक है, कांग्रेस के द्वारा राष्ट्रीय भूमिका का अपनाना, कांग्रेस के द्वारा जो, जैसे कांग्रेस का निर्माण अंग्रेजों ने किया तो लोगों के अंदर में ये गलतफहमी थी, मतलब ये आरंभ से ये लग रहा था कि ये जो कांग्रेस है वो अंग्रेजों की कठपुतली है, और जो भी कांग्रेस के द्वारा वर्क किया जाता था या जो भी लोगों को उसमें <clears throat> चीज़ें की जाती थी वो लगता था ये अंग्रेज जानबूझ के करवा रहे हैं या फिर उनके हित के लिए वो चीज़ें हो रही हैं। पर आगे चलकर कांग्रेस का स्वरूप बदलता है। ठीक है, और वहाँ पर राष्ट्रवाद को लेकर, राष्ट्रवाद की जो भावना होती है वो फैलता है। और समय के साथ जैसे जैसे नए नए अध्यक्ष बनते हैं कांग्रेस के अंदर में, तो गांधीवादी विचारधारा, ठीक है, गरम दल नरम दल, जो जिस तरह के विचारधारा थे ना लोगों के, वो उसके अंदर में जड़ तक फैलता हुआ चला जाता है दोस्तों। ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे भारतीय राष्ट्रीय मार्क्सवाद के अंदर में ये बताओगे, यहाँ पे अलग अलग मार्क्सवादी विचारक आते हैं, दृष्टिकोण वहाँ पे रखते हैं अपना। जैसे ए आर देसाई उन्नीस सौ अड़तालीस के अंदर में मार्क्सवादी विचारक के तौर पर आते हैं, जो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का पांच चरण में विभक्त करते हैं कि पांच चरण वो बताते हैं। पांच चरण कौन कौन से? तो पहले चरण के अंदर में वो कहते हैं आधुनिक अंग्रेजी प्रणाली में शिक्षित बुद्धिजीवियों का शुरुआत हुआ। ठीक है, यहाँ पे बुद्धिजीवी, शिक्षित बुद्धिजीवी, पहले चरण के अंदर में वो शिक्षित बुद्धिजीवी को रखते हैं। दूसरे चरण के तौर पे वो देखते हैं नए बुर्जुआ वर्ग का प्रतिनिधित्व, जो नए नए लोग थे वो अलग अलग वर्ग का प्रतिनिधित्व कर रहे थे, ये यहाँ पर देखते हैं। तीसरे वहां पे रखते हैं राष्ट्रीय आंदोलन के अंदर में सामाजिक आधार विस्तृत। अब जो राष्ट्रीय आंदोलन था वो सामाजिक आधार पर चलने लगा था। ठीक है, चौथा यहाँ पे देखते हैं रॉलेट एक्ट सत्याग्रह, सविनय अवज्ञा आंदोलन पर समाप्त, मतलब रॉलेट एक्ट से शुरुआत हुआ, ठीक है, और धीरे धीरे कई सारे आंदोलन, सत्याग्रह, ठीक है, उन्नीस सौ चौंतीस का सविनय अवज्ञा आंदोलन, ऐसे करते करते आगे चल के समाप्त हुआ। तो इस तरह से पूरा प्रोसेस यहाँ पे चौथा चरण के तौर पे देखते हैं। पांचवा चरण के अंदर में उन्नीस सौ चौंतीस से उन्नीस सौ उनचालीस के अंदर में कांग्रेस के विचारधारा के अंदर में परिवर्तन देखने के लिए मिलता है। तो ये यहाँ पर ऐसे बताते हैं कि किस प्रकार से इनका पूरा <clears throat> जो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन चला, ठीक है, वो किस तरह से इसका पूरा बेस रहा, ये यहाँ पर आर ए आर देसाई के द्वारा बताया गया दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है, जो एक मार्क्सवादी विचारक के तौर पे जाने जाते हैं। तो ये यहाँ पर तीसरा दूसरा क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो जाता है। तीसरे क्वेश्चन की मैं बात करूँ दोस्तों, तो तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है बंगाल में स्वदेशी आंदोलन पर टिप्पणी। अब स्वदेशी आंदोलन क्या है इसके बारे में बात करूँ तो बंगाल के अंदर में स्वदेशी आंदोलन का आरंभ होता है और आंदोलन का रुख अहिंसा अहिंसक था, पर अहिंसक से धीरे धीरे हिंसक की ओर बढ़ने लगा था आंदोलन। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के पश्चात ये हिंसक विद्रोह जारी था, ठीक है। जैसे ही अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हिंसक विद्रोह था और उसके बाद से ही लोगों के अंदर में थोड़े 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 अलग अलग जगह पे हिंसक विद्रोह देखने के लिए मिलता था, ठीक है। बंगाल के क्रांतिकारी आंदोलन विभिन्न समूहों द्वारा शुरू हुआ, अलग अलग संगठनों के द्वारा बंगाल का क्रांतिकारी आंदोलन शुरू हुआ। खुफिया गतिविधियां तेज हो गई, जो खुफिया गतिविधियां थी, खुफिया गतिविधियां मतलब जासूसी करना, ठीक है, नजर रखना, बम फेंकना, इस तरह से जो चीजें थी ना वो तेज हो गई थी बहुत ज्यादा। अगस्त उन्नीस सौ छह में रंगपुरा में पहली स्वदेशी डकैती की गई थी, ठीक है, जिसका उद्देश्य क्या था, धन जुटाना, बम बनाने के लिए सामान जुटाना, ठीक है, इस तरह से इसकी डकैती की गई थी रंगपुरा में, ठीक है, पहली स्वदेशी डकैती उन्नीस सौ छह में दोस्तों। मुजफ्फरपुर कांड होता है। मुजफ्फरपुर कांड के अंदर में क्या होता है कि जो बंग भंग, जब बंगाल को विभाजित कर दिया जाता है तो उसके बाद हिंसक होता है, बहुत सारे हिंसक में लोग मारे जाते हैं, लोगों के द्वारा घट मतलब उस सजाई दी जाती है, सब कुछ की जाती है। तो उसको लेकर मुजफ्फरपुर कांड का आयोजन किया जाता है, जिसके अंदर में खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाक कर चाकी करके दो व्यक्तियों को ये काम सौंपा जाता है और उसमें मजिस्ट्रेट की हत्या करनी होती है, ठीक है, न्यायाधीश की हत्या करने का काम दिया जाता है, ठीक है, जिसके बाद वो हत्या तो सब ये मुजफ्फरपुर कांड सफल तो नहीं रहता है, पर इसके बाद भी लोगों के अंदर में एकता स्थापित करने का एक कारण मिल जाता है, जहाँ पे लोग एकता में स्थापित होते हैं। अंग्रेजी सरकार की आलोचना की जाती है इसके अंदर में, प्रेस प्रसार करने पर सरकार के खिलाफ, मतलब जो सर जो अंग्रेजी सरकार थी उसके खिलाफ में ना मतलब प्रेस वार्ता किए जाने लगे, ठीक है, पत्र पत्रों के अंदर में जो समाचार पत्र थे उसके अंदर में प्रचार प्रसार किया जाने लगा अंग्रेजी खिलाफ, अंग्रेजी सरकार के खिलाफ, ठीक है।
गीत, कविते, कविता, नाटक, नुक्कड़ नाटक, ये सारी चीज़ें बनाई जाने लगी अंग्रेजों अंग्रेजों के खिलाफ, और अलग अलग जगह पे लोगों को जागरूक किया जाने लगा अंग्रेजों के खिलाफ कि भैया ये गलत कर रहे हैं, ठीक है, ये गलत है, ये यहाँ पे दिखाया जाने लगा। उन्नीस सौ बारह में गदर पार्टी के द्वारा हार्डिंग की हत्या कर दी गई, ठीक है। और उन्नीस सौ पंद्रह में भारत की सुरक्षा अधिनियम लागू किया, भारत के अंदर में सुरक्षा अधिनियम लागू कर दिया गया। और इस तरह से यहाँ पे स्वराज पार्टी क्या है, उसकी विचारधारा किस तरह से विकसित हुई, ये मैं बता रहा था यहाँ पर, ठीक है। धीरे धीरे चल के यहाँ पे स्वराज पार्टी की स्थापना होती है, आगे चल के पूरा वो स्वराज पार्टी बनता है, ठीक है। यहाँ पे मेरा चौथा क्वेश्चन खत्म हो जाता है दोस्तों। अगला जो क्वेश्चन है, देसी रियासतों के अंदर में लोकतांत्रिकरण की प्रक्रिया, ठीक है, जो देसी रियासत थे उसके अंदर में किस प्रकार से लोकतांत्रिकरण की प्रक्रिया का आरंभ होता है, इसके बारे में हम बात करें दोस्तों। एक यहाँ पे थोड़ा सा बंगाल के अंदर में स्वदेशी आंदोलन मैंने बताया, ठीक है। यहाँ पे जो हमारा क्वेश्चन है ये वाला पांचवा क्वेश्चन में देसी लोकतांत्रिकरण से पहले हमारा चौथा क्वेश्चन आएगा, स्वराज पार्टी की विचारधारा क्या थी और राष्ट्रीय आंदोलन के अंदर में इसका विकास। बंगाल के अंदर में स्वदेशी आंदोलन तो मैंने अभी आपको समझाया, यहाँ पे स्वराज पार्टी की बात करें, ठीक है, तो स्वराज पार्टी है क्या, स्वराज का एक राष्ट्रीय आंदोलन के अंदर में जो राष्ट्रीय आंदोलन था उसके अंदर में क्या योगदान रहा, इसके बारे में बात करूं तो स्वराजवाद एक राष्ट्रीय आंदोलन, राष्ट्रवाद के आंदोलन के तौर पे देखा गया, ठीक है, जिसका एक प्रयोग के तौर पे देखा गया कि एक प्रयोग माना जा रहा था कि प्रयोग कर रहे हैं भैया, अगर सफल हुआ तो ठीक है, नहीं हुआ तो कोई दिक्कत नहीं। इसके जन्मदाता के तौर पे, जो स्वराज पार्टी के जन्मदाता के तौर पे मोतीलाल नेहरू और चितंबर चितन चितरंजन दास को माना जाता है, सॉरी चितरंजन दास को माना जाता है। आंदोलन को ठोस रूप देने के लिए इसका निर्माण किया गया। जो आपका राष्ट्रवाद की विचारधारा फैल रही थी, स्वतंत्रता आंदोलन चल रहा था, उसको और मजबूत बनाने के लिए स्वराज पार्टी का निर्माण किया गया। इसके निर्माण का उदय का अगर देखोगे तो उन्नीस सौ उन्नीस के अंदर में जो अधिनियम पारित किया गया, उसके बाद में जो लोगों की भावना थी, उसके बाद लोगों ने स्वराज पार्टी की स्थापना करी, ठीक है। भारतीय वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के बाद बहुत ज़्यादा आशान्वित होने लगे थे, आशा रखने लगे थे कि हमें शायद अब मुक्ति मिलेगी, ठीक है, अंग्रेज हमें अब आज़ाद कर देंगे या फिर हमें हमारे लिए कुछ अच्छा काम करेंगे, हमारे लिए रूल रेगुलेट करेंगे, रूल कुछ बनाएंगे। बट वो सारे उनकी आशाएं ऐसी धूमिल हो रही थी। उसके बाद ये स्वराज पार्टी की स्थापना की गई और पार्टी के थ्रू जो आंदोलन था वो बहुत जोर शोर से आगे बढ़ाया गया। चितरंजन दास के द्वारा चुनाव में भाग लेने की सलाह दी गई, जो कांग्रेस पार्टी थी उसको सलाह दी गई कि आप चुनाव में पार्टिसिपेट कीजिए, अगर हमें अंग्रेजों का विरोध करना है तो सबसे पहले उनके सिस्टम के अंदर हमें घुसना पड़ेगा और सिस्टम के अंदर में घुसकर ही हम सिस्टम को साफ कर सकते हैं। ये मानकर चितरंजन दास ने चुनाव में भाग लेने की सलाह दी थी। अंग्रेजों ने एक नया दल कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी की स्थापना बना करने का बनाने का निर्णय लिया। उसके बाद कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी का निर्माण किया गया और वहां से जो आंदोलन, राष्ट्रीय आंदोलन चल रहा था उसको वहां से आगे बढ़ाया गया दोस्तों। ठीक है, समझ में आता है। <coughs> स्वराज पार्टी की स्थापना किसने करी? तो मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास ने करी। रीजन क्या था कि एक तरह से वो प्रयोग करके देख रहे थे कि क्या राष्ट्रीय आंदोलन के अंदर में इसका कुछ रोल दिखता है या नहीं दिखता है। चितरंजन दास का क्या मानना था कि अगर आपको सिस्टम को साफ करना है तो सिस्टम के अंदर घुसना पड़ेगा। उन्होंने कांग्रेस पार्टी को सलाह दी कि वो चुनाव लड़े, ठीक है, इस तरीके से उसका आधार देखा जाता है। उन्नीस सौ उन्नीस का जो अधिनियम था उसके कारण से स्वराज पार्टी की स्थापना होती है। और स्वराज पार्टी का स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या देखा गया, जो राष्ट्रीय आंदोलन चल रहा है उसको आगे बढ़ाना, उसका विकास करना, ये मुख्य उद्देश्य के तौर पे देखा गया। ठीक है, समझ में आता है। पांचवा क्वेश्चन की हम बात करें तो देसी रियासतों में लोकतांत्रिकरण की प्रक्रिया, इसको भी हम तीन चरण के अंदर में बढ़ते हैं। पहला चरण आता है प्रशासनिक सेवाओं में नियुक्ति। तो लोगों ने पहले चरण के अंदर में क्या देखा भैया, पहले चरण के अंदर में वो मान के चलते हैं लोग कि भैया हमें प्रशासनिक जो सेवा थी, प्रशासनिक सेवा अंग्रेजों के द्वारा जो प्रशासनिक सेवा लाई गई थी उसके अंदर में ना कोटा मिले, ठीक है, रिजर्वेशन मिले, ये अंग्रेजों, ये भारतीय लोगों का मानना था। ठीक है, लोकतांत्रिकरण के अंदर में यहाँ पे उन्होंने माना मांगा कि नियुक्ति मिले प्रशासनिक सेवा के अंदर में, उसको पोस्टिंग दी जाए, ये यहाँ पर लोग मान के चल रहे थे। प्रेस संगठन की स्वतंत्रता, जो प्रेस संगठन है उसको स्वतंत्रता मिले। <coughs> शिक्षित समूह के द्वारा मतलब ये मांग की जा रही थी। प्रतिनिधित्व मूलक परिषद की स्थापना हो, कोई भी अगर संगठन बना रहे तो वहां पर हमारा एक प्रतिनिधि बैठा हो, प्रतिनिधित्व मूलक हो, ठीक है, हमारा बात रखने वाला कोई बंदा हो, ऐसा एक कानून व्यवस्था बनाया जाए, ये पहले चरण के अंदर में उठाया गया। दूसरे चरण की अगर आप बात करो दोस्तों तो दूसरे चरण का जो शुरुआत था उन्नीस सौ बीस से लेकर उन्नीस सौ तीस तक चलता है, जिसके अंदर में जनप्रतिनिधि, ठीक है, मतलब एक आदमियों में से, हम में से चुना हुआ एक प्रतिनिधि, हमारा जनप्रतिनिधि आपके सम, उस सरकार में बैठा हो, ये वो चाहते थे एक जनप्रतिनिधि हो, ठीक है, इस तरीके से। दूसरा वो चाहते थे राजनीतिक संगठन बनाने का कानूनी अधिकार मिले, ठीक है, कोई भी संगठन बना सके, राजनीतिक संगठन बना सके, उसका अधिकार मिले। तीसरा वो देखते थे चुने हुए सदस्य का मंत्री बनाया जा सके, ठीक है, ऐसा ना हो कि भाई आपने सदस्य चुन चुना है, बनाने का आदेश दिया है, अधिकार दिया है, पर वो आगे नहीं बढ़ सकता है, उसको मंत्री भी बनाया जा सके, ऐसा उन्होंने मांग करी, ठीक है। जवाहर जो जवाबदेह सरकार की, मतलब कुछ भी अगर सरकार फैसला लेती है या फिर कुछ भी होता है तो वहाँ पे सरकार की जवाबदेही तय हो, इसके ऊपर में भी यहाँ पर दूसरे चरण में जोर दिया जाता है। तीसरे चरण की अगर मैं बात करूँ, तीसरा चरण उन्नीस सौ तीस से लेकर, ठीक है, उन्नीस सौ चालीस के बीच में तीसरा चरण यहाँ पे चलता है। तीसरे चरण के अंदर में टैक्स सामंती और जो बेरा बेगार था उसके खिलाफ में चला गया, ठीक है, अलग अलग तरह के जो टैक्स व्यवस्था था स्वेच्छाचारी सामंती व्यवस्था था, टैक्स व्यवस्था था, ठीक है, बेगार व्यवस्था था, उसके खिलाफ में यहाँ पे तीसरा चरण स्टार्ट होता है, जिसमें जमींदारों का विरोध करते हुए आंदोलन स्टार्ट होता है। उन्नीस सौ तीस में हाथी घोड़े ऊंट पर चढ़ने का जो राजपूतों का विशेषाधिकार था उसको चुनौती दी गई, ठीक है। मंदिरों की सड़क अछूतों के लिए खोलने की मांग की गई कि भैया इक्वल यहाँ पर राइट मिले। अब ये देखो जो <clears throat> देसी रियासतें, देसी रियासतें कौन हुआ, तो भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में जब आज़ाद हुआ तो भारत के सामने पाँच सौ पैंसठ टोटल राजवाड़े थे, ठीक है। राजवाड़े छोटे छोटे राजा, ठीक है, वो देसी रियासत मान लो एक तरह से। उसके अंदर में लोकतांत्रिकरण की प्रक्रिया क्या थी, राजतंत्र के अंदर में क्या होता है कि सबसे हेड राजा है और बाकी सभी लोगों के ऊपर क्या राइट है क्या नहीं है, ठीक है, क्या अधिकार है क्या अधिकार नहीं है, ये राजा तय करता है। पर धीरे धीरे लोग क्या हो रहे थे, लोकतांत्रिकरण की ओर बढ़ रहे थे, जहां पर वो अपनी मांग कर रहे थे, ठीक है। वो टोटल मांग तीन चरणों में हुआ, जहां पे उन्नीस सौ बीस से पहले का जो टाइम पीरियड था उसके अंदर में प्रशासनिक जो पद थे उसके अंदर में नियुक्ति हो, अगर कोई मंत्री बन रहा है राजा का, कोई कुछ बन रहा है उसके अंदर में नियुक्ति की जाए, उसकी मांग की गई। प्रेस जो भी न्यूज़ रिपोर्टिंग है उसको अधिक स्वतंत्रता के साथ उसको चलाया जा सके उसकी मांग की गई, ठीक है। शिक्षित समूह के द्वारा ये सारी मांग उठाई गई, ठीक है। प्रतिनिधित्व मूलक अगर आप कोई संगठन बना रहे हो उसके अंदर हमारा बंदा भी वहां पर बैठे, हमारा भी एजेंट हो, ऐसा अधिकार दो, तो पहले चरण में ये देखा गया। दूसरे चरण के अंदर में जनप्रतिनिधि चुना जा सके इसका राइट मांगा गया, ठीक है। संगठन बनाने का कानूनी अधिकार माना गया, ठीक है। सरकार का जवाबदेही हो ये तय करा जा सके इसके लिए मांगा गया। तो इस तरह से टोटल तीन चरण यहाँ पर हम इस क्वेश्चन के अंदर में पढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। अगला अगर मैं अगले क्वेश्चन पेपर की ओर बढ़ूँ, अगले छठे क्वेश्चन की ओर बढ़ूँ, तो यहाँ पे छठा क्वेश्चन हमारा कहता है कि राष्ट्रीय आंदोलन और दलित वर्ग के बीच में एक संबंध पर टिप्पणी लिखिए, ठीक है। छठा क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ तो छठा क्वेश्चन यहाँ पे राष्ट्रीय आंदोलन और दलित वर्गों की मैं बात करूँ तो उन्नीस सौ अट्ठाईस में केंद्रीय विधान सभा के द्वारा एक प्रस्ताव पास किया गया <clears throat> जिसके अंदर में अछूत और अन्य पिछड़े वर्गों को शिक्षा के लिए विशेष सुविधा दिया गया, ठीक है, मतलब एक तरह से कोटा दिया गया, रिजर्वेशन दिया गया शिक्षा के लिए। लोक सेवा आयोग के अंदर में भी जो I P S, I A S, U P S C होता है उसके अंदर में भी लोक सेवा आयोग के अंदर में भी आरक्षण का प्रावधान किया गया। राष्ट्रीय उत्थान के लिए अस्पृश्यता का आवश्यक है, मतलब राष्ट्र को एक करने के लिए, राष्ट्र को विकसित करने के लिए अस्पृश्यता मतलब जो छुआछूत ये सब चीजें हैं उसको भूलना पड़ेगा, ये आवश्यक है, ये यहाँ पे माना गया। गोपाल कृष्ण गोखले और लाला लाजपत राय जी ने, ठीक है, मतलब ये इन दोनों का मत था कि अगर हमें राष्ट्र को विकसित करना है तो जो अस्पृश्यता है, जो छुआछूत है, इसको भूलना पड़ेगा, इसको दूर करना पड़ेगा, तभी हम राष्ट्र को संगठित कर सकते हैं और उसको आगे विकसित कर सकते हैं, ये यहाँ पे माना गया दोस्तों, ठीक है, समझ में आ रहा है। अगला आगे मैं बात करूं तो गांधी जी के द्वारा दलितों को दलित को लेकर गांधी जी बहुत ज़्यादा चिंतित थे, ठीक है, और जो हरिजन पत्रिका है इनकी या फिर बाकी जगह पे जो वर्क है वहाँ पे दलितों के लिए इन्होंने विशेष कदम उठाए, वहाँ पे दलितों को लेकर उन्होंने आवाज़ उठाया, ये यहाँ पर हमें देखने के लिए मिलता है। स्थानीय समाज के अंदर में दलितों का प्रतिनिधित्व हो, इसके ऊपर जोर दिया गया। उन्नीस सौ बीस का जो निर्वाचन आयोग था, निर्वाचन जो समूह था, निर्वाचन संबंधित सुधार किए गए, जिसके अंदर में वो भी चुनावी प्रक्रिया में पार्टिसिपेट कर सके दलित वर्ग, ये यहाँ पर इसका प्रबंध किया गया। ठीक है, समझ में आता है। सातवां क्वेश्चन यहाँ पे हम बात करें तो भारत छोड़ो आंदोलन की ओर ले जाने वाले राजनीतिक गतिविधियों को रेखांकित कीजिए। <clears throat> Bharat छोड़ो आंदोलन की ओर ले जाने वाले, मतलब ऐसी कौन कौन सी पॉलिटिकल एक्टिविटी हुई जो भारत छोड़ो आंदोलन की ओर आगे बढ़ा था, मतलब भारत छोड़ो आंदोलन आगे चल के होगा, होने से पहले क्या क्या चीज़ें थी, इसके बारे में बात करें तो तत्कालीन कारण के तौर पे हम सेकंड वर्ल्ड वॉर को देखते हैं। अगर सेकंड वर्ल्ड वॉर नहीं हुआ होता तो हम भारत छोड़ो आंदोलन कभी ऑर्गेनाइज कर ही नहीं पाते, ठीक है, क्योंकि <clears throat> Britain की जो व्यवस्था थी वो बहुत अच्छी चल रही थी। ठीक है, मुद्रास्फीति, महंगाई दर बहुत ज़्यादा बढ़ती है, पैसे के अंदर में उछाल आता है, मुद्रास्फीति होता है, ठीक है, इन्फ्लेशन बढ़ता है, उसके कारण से भी यहाँ पर हम भारत छोड़ो आंदोलन को ऑर्गेनाइज करते हैं। युद्ध आपूर्ति, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के अंदर में ब्रिटेन पूरी तरह से लगा हुआ था, उसकी चीज़ें बढ़ रही थी, ज़रूरतें बढ़ती जा रही थी, तो उसको युद्ध आपूर्ति भी हम कर नहीं पा रहे थे पूरी तरह से। भारतीय जो ब्रिटेन ब्रिटिश भारतीय थे वो नहीं कर पा रहे थे और ब्रिटेन भी नहीं कर पा रहा था, तो उसके कारण से भी यहाँ पर हम भारत छोड़ो आंदोलन की ओर बढ़ते हैं। राष्ट्रवादियों और उपनिवेशवादियों की प्रणाली को चुनौती, जो राष्ट्रवादी विचारक थे या राष्ट्रवादी जितने भी लोग थे वो डायरेक्टली खुली चुनौती के तौर पर उपनिवेशवादियों के लिए यहाँ पर आते हैं। ब्रिटेन की शोचनीय स्थिति, जो ब्रिटेन की जो स्थिति थी वो बहुत ज़्यादा दयनीय थी, शोचनीय थी कि ब्रिटेन टू दो फ्रंट पर लड़ रहा था। एक तरफ जापान जो भारत के हिंद महासागर बर्मा तक आ चुका था और दूसरा फ्रंट दूसरी तरफ से वो ब्रिटेन लड़ रहा था, जिसके कारण से ब्रिटेन को दोनों जगह खोने का डर था कि इधर का ना रहूँ उधर का ना रहूँ, ठीक है। तो ब्रिटेन ने फोकस <clears throat> मतलब उसकी स्थिति शोचनीय बनती चली गई, ठीक है, दयनीय बनती चली गई। इसके कारण से ब्रिटिश भारतीय सेना को बर्मा में कमजोर प्रदर्शन, जो ब्रिटिश भारतीय सेना थी वो बर्मा के अंदर में बहुत कमजोर प्रदर्शन कर रही थी, ठीक है। हिंद महासागर में जापान से सीधा युद्ध था, जापान की जो सेना थी, नौसेना थी, वो पूरी हिंद महासागर में आ चुकी थी। उन्नीस सौ बयालीस के मध्य ब्रिटेन को अपनी क्षमता पर विश्वास धीरे धीरे कम होता चला गया उन्नीस सौ बयालीस के अंदर में। उन्नीस सौ इकतालीस में केंद्रीय प्रांतों में उड़ी अफवाह। अब देखो, जब अंग्रेज उधर सेकेंड वर्ल्ड वॉर में भी लड़ रहे हैं, ठीक है, इधर भारत के अंदर में राष्ट्रवाद की भावना जागृत हो चुकी है लोगों के अंदर में, और वो राष्ट्रीय स्तर पर आंदोलन कर रहे हैं, भारत छोड़ो आंदोलन जैसी चीज़ें ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, तो धीरे धीरे क्या हुआ, अंग्रेजों के खिलाफ में अफवाहें उड़ती चली गई और इन अफवाहों ने, ठीक है, अंग्रेजों को भारत छोड़ो मतलब भा, जो भारतीय राष्ट्रवाद के जो विचारक थे या फिर जो भी लोग थे उनको भारत छोड़ो आंदोलन जैसे चीज़ें करने पे मतलब प्रोत्साहित किया कि उन्होंने सपोर्ट किया कि वहाँ पे सपोर्ट मिलता है और आगे ये आंदोलन होता है दोस्तों।
अगला क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, सॉरी, तो क्वेश्चन नंबर आठ, क्वेश्चन नंबर आठ के अंदर में हम बात करते हैं भारत में औपनिवेशिक सत्ता के विरुद्ध गांधीवादी रणनीति की विश्लेषण कीजिए। गांधीवादी रणनीति क्या था औपनिवेशिक सत्ता के लिए, ठीक है, यहाँ पर मैं जिक्र करूँ तो गांधीवादी रणनीति दीर्घकालीन रणनीति के तौर पे देखा गया। दीर्घकालीन क्या होता है, लॉन्ग टर्म प्रोसेस वाला रणनीति था, ठीक है, गांधी जी की लॉन्ग टर्म प्रोसेस वाली रणनीति के तौर पे देखा गया। और ये माना गया कि साम्राज्यवाद को अचानक से हटाया नहीं जा सकता, हटाने नहीं दिया जा सकता, ठीक है, मतलब हट नहीं सकता। इसके लिए गांधी जी ने लॉन्ग टर्म जो पॉलिसी थी उनकी लॉन्ग टर्म पॉलिसी थी कि भाई लड़ते रहो, धीरे धीरे आंदोलन पे आंदोलन करते रहो, कभी ना कभी तो वो हमें देश दे ही देंगे मजबूर होकर, ये मानना था, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें। <clears throat> प्रतिपक्ष के स्वभाव का पता लगाना, गांधी जी ने माना कि भाई सबसे पहले अगर आपके जो भी दुश्मन है आपका या जिससे भी आप लड़ रहे हो, सबसे पहले उसका स्वभाव कैसा है, ठीक है, उसका आचरण कैसा है, उसके बारे में पता लगाओ, उसके हिसाब से स्ट्रेटेजी बनाओ, ठीक है, तभी आप उससे विजय कर पाओगे। ये गांधीवादी की रणनीति के अंदर में रखा गया। सैद्धांतिक गतिविधियों के जरिए विधायकी निकायों तक पहुंचा गया, ठीक है। गांधी जी ने बोला कि भैया अगर आपको सिस्टम को हराना है तो सिस्टम के अंदर घुसना पड़ेगा। सेम चितरंजन दास जी के द्वारा यहाँ पे गांधी जी की बोला गया। उसके लिए क्या हुआ, विधायक निकाय जो भी चुनाव हो रहे थे, अलग अलग चुनाव हो रहे थे, उसके अंदर पार्टिसिपेट किया गया, वहां पर अपने लोगों की नियुक्ति की गई। फिर धीरे धीरे वो लोग गांधी जी के लिए वहां पर आवाज़ उठाते थे, ठीक है। जैसे हमने क्या किया कि हम सभी लोगों को भारत का जो भी आबादी एक सौ तीस पैंतीस करोड़ की जो आबादी है, वो सभी लोग तो संसद भवन में नहीं पहुंचेंगे ना, राज्यसभा लोकसभा में नहीं पहुंचेंगे ना। तो लोगों ने क्या किया, अपने द्वारा एक नेता चुनकर भेज दिया कि भैया तू मेरी जगह जा, ठीक है, अगर कुछ भी मेरी दिक्कत है, जो भी मेरी परेशानी है, तू वहां पर बोल, ठीक है, तू मेरी जगह बोल, तू मेरी जगह लड़, ठीक है, तू मेरी जगह वहां पे बिल पास करवा और मुझे सुविधा दिलवा, ठीक है। तो इसी तरीके से यहाँ पर भी ये चीज़ें की गई कि निकायों में अपने लोगों को वहाँ पे पहुँचाया जाना। रणनीति का जो केंद्रीय तत्व देखा गया, अहिंसा रखा गया, ठीक है, कि अहिंसा के आधार पर ये पूरी रणनीति गांधी जी की चल रही थी, ठीक है, सत्य अहिंसा, ठीक है, यही सारी चीज़ें यहाँ पे रणनीति के अंदर में देखा जाता है, ठीक है। आठवां क्वेश्चन समझ में आता है। नौवां क्वेश्चन की मैं बात करूं <clears throat> तो नौवां क्वेश्चन के अंदर में आ जाता है कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन आंदोलन की विरासत, शक्ति और कमजोरियों की व्याख्या कीजिए कि इसकी शक्ति क्या थी, कमजोरियां क्या थी। तो <clears throat> भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के अंदर मैं बात करूं तो भारतीय राष्ट्रीय का निर्माण, ठीक है, भारतीय राष्ट्र का निर्माण, ठीक है, ये इसका मेन विरासत के तौर पे देखते हैं। राजनीतिक में जन भागीदारी, जो लोग थे उसके अंदर पार्टिसिपेट कर रहे थे, नागरिकों के अधिकारों का प्रोत्साहन करना, ठीक है, आधुनिक विज्ञान और तकनीक पर आधारित आर्थिक व्यवस्था, ठीक है, धर्मनिरपेक्षता, स्वतंत्रता विदेश नीति, स्वतंत्र विदेश नीति, ये राष्ट्रीय आंदोलन की विरासत के तौर पे यहाँ पे देखा गया, ठीक है। इसकी अगर कमजोरी देखें तो ऊंच नीच की जो भावना थी लोगों के अंदर में, वो कमजोरी के तौर पे दिखती है। जातीय पूर्वाग्रह कि ये इसकी ऊंची जाती है, मेरी नीची जाती है, ये ये जाती है, वो जाती है, जो जातीय पूर्वाग्रह था, लोगों की जो मेंटेलिटी बनी हुई थी, ये यहाँ पर इसकी कमजोरी के तौर पे देखते हैं। विखंडनकारी ताकतों से निपटने में असफल, जो ता, ता, ऐसी ताकतें थी समाज के अंदर में जो समाज को तोड़ रही थी, विखंडन कर रही थी, उससे वो निपटने में असमर्थ थे, यहाँ पर ये देखा जाता है दोस्तों, ठीक है। ये समझ में आता है। ये हमारा नोवा क्वेश्चन भी खत्म हो जाता है। और आगे मैं बात करूँ, अगले क्वेश्चन पेपर की ओर बढ़ूँ तो अगला क्वेश्चन पेपर हमारा आता है जून दो हज़ार उन्नीस का, ठीक है। इंग्लिश मीडियम का है, हम हिंदी मीडियम की ओर चलते हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये रहा हमारा जून दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन पेपर, ठीक है, हिंदी मीडियम का। सेम क्वेश्चन पेपर है M H I zero nine, ठीक है, आपका M H I zero nine जून दो हज़ार उन्नीस, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन आपके बुक का नाम हो गया। तीन घंटे का क्वेश्चन पेपर है, टोटल सौ नंबर का क्वेश्चन पेपर है, किन्हीं पांच क्वेश्चंस का आंसर देना है और टोटल वर्ड हमें जो लिमिट याद रखनी है पाँच सौ वर्ड के अंदर में ही हमें आंसर यहाँ पे देना है, ठीक है, समझ में आता है। इस क्वेश्चन पेपर की बात करूँ दोस्तों, ये हमारा तीसरा क्वेश्चन पेपर होने वाला है। इस क्वेश्चन पेपर की बात करूँ तो राष्ट्र और राष्ट्रवाद के उदय के बारे में गैर आधुनिकतावादी सिद्धांतों की विवेचना कीजिए। जो गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत है वो क्या मानते हैं राष्ट्र और राष्ट्रवाद को लेकर, यहाँ पर इसके बारे में बात करते हैं। <clears throat> तो गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत के द्वारा तीन तरह की चीजें बांटी गई, तीन तरह का तीन चरण में देखा गया गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत। एक तो पहला माना गया विकासवादी, ठीक है, विकासवादी सिद्धांत, विकासवादी सिद्धांत। विकासवादी के अंदर में कहा गया कि राष्ट्र को विकासवाद के रूप में लिया गया, राष्ट्र को एक दीर्घकालीन विकास का परिणाम माना गया कि जो राष्ट्र है जिस तरीके से दिखता है वो दीर्घकालीन विकास का परिणाम है, एक लंबे लॉन्ग टर्म प्रोसेस डेवलपमेंट के बाद उस तरह का देखने परिवर्तन देखने के लिए मिलता है। विस्तार कई सदियों में हुआ, ये उन्होंने मान के चला कि ऐसा नहीं था कि बस तुरंत हो गया। गैर आधुनिकतावादी सिद्धांत के बारे में, गैर गैर आधुनिकतावादी जो सिद्धांत है वो टोटल तीन चरणों में डिवाइड है, जिसमें पहला चरण आ जाता है आपका विकासवादी, ठीक है, जिसके अंदर में बोला गया कि राष्ट्र एक विकासवाद विकासवादी के रूप में देखा गया, माना गया। राष्ट्र को दीर्घकालीन विकास का परिणाम माना गया, ठीक है। जो विस्तार है राष्ट्र का जो विस्तार हुआ है वो कई सदियों में हुआ है, ये माना गया, ठीक है। गैर आधुनिकतावादी का दूसरा अगर मैं स्टेप देखूँ, दूसरा फेज के देखूँ तो यहाँ पे प्राकृतिकवादी प्रकृतिवादी के तौर पे यहाँ पे दूसरा फेज माना गया, प्रकृतिवादी, ठीक है। प्रकृतिवादी के अंदर में क्या किया गया कि राष्ट्र को एक प्रकृति जैसा देखते हैं, ठीक है। राष्ट्र क्या एक प्रकृति की तरह है, ठीक है। मानव मस्तिष्क स्वाभाविक रूप से स्वीकार करता है और इस चीज को जो ह्यूमन मेंटेलिटी है वो मानता भी है कि राष्ट्र क्या एक प्रकृति के तौर पर है। गैर आधुनिकतावादी राष्ट्र को प्रकृति मानते हैं, जो गैर आधुनिकतावादी जो भी विचारक थे वो राष्ट्र को एक प्रकृति के तौर पर मानकर चलते हैं। तीसरा जो यहाँ पर तीसरा जो गैर आधुनिकतावादी के अंदर में जो पॉइंट आता है, यहाँ पे हम निरंतरतावादी के बारे में बात करते हैं, निरंतरतावादी के बारे में, ठीक है, निरंतरतावादी के अंदर मैं बात करूं तो यहाँ पे कहा जाता है राष्ट्र को एक ब्रांड, एक वैल्यू, ब्रांड वैल्यू के तौर पे देखा जाता है, ब्रांड के रूप में देखा जाता है, ठीक है। जिसका एग्जाम्पल अगर मैं बात करूँ, पहले मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था एक एग्जाम्पल पाकिस्तान का, जहाँ पे मोहम्मद अली जिन्ना से पूछा जाता है कि पाकिस्तान का उदय किस प्रकार से हुआ या फिर उदय का आपका क्या दिखता है, तो मोहम्मद अली जिन्ना बोलते हैं कि पाकिस्तान शुरू से ही था, ठीक है, कोई बना नहीं है, कोई पैदा नहीं हुआ है, शुरू से बहुत समय पहले से ही था, मतलब था वो पहले से ही था, ठीक है। ऐसा नहीं था कि मुस्लिम लीग के बनने से पाकिस्तान के हमारे अंदर में भावना आ गई और हमने पाकिस्तान की मांग शुरू कर दी, ऐसा कुछ नहीं था, ठीक है। पाकिस्तान शुरू से ही था, मतलब मान लो जब अकबर बाबर, ठीक है, सब थे, औरंगजेब था, वहाँ पे जब <clears throat> धर्म परिवर्तन हुआ, ठीक है, ज़बरदस्ती लोगों का धर्म परिवर्तन कराया गया, संख्या का इंक्रीज़ किया गया, तो वो मान के चलते हैं, ठीक है, मोहम्मद अली जिन्ना की वहीं से पाकिस्तान की भावना रखी गई, ठीक है, पाकिस्तान बनता चला गया और वहाँ पे आगे चल के पाकिस्तान के रूप में आता है। तो मतलब जो राष्ट्र का उदय होता है वो एक दिन में नहीं होता, उसका जो प्रोसेस होता है बहुत लॉन्ग टर्म से चल रहा होता है। ऐसा नहीं है कि मुस्लिम लीग बना तभी पाकिस्तान का नाम रखा गया, वो बहुत समय पहले से ही लोगों के मन में चलता हुआ आ रहा था, बस मुस्लिम लीग एक आधार बनता है उसको कंप्लीट करवाने के अंदर में, ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की मैं बात करूँ <clears throat> तो यहाँ पे स्वदेशी आंदोलन के उदय के लिए उत्तरदायी कारण कौन कौन से थे, किस प्रकार से स्वदेशी आंदोलन का उदय हुआ, ये वाला क्वेश्चन मैं पीछे भी करवा चुका हूँ दोस्तों, पर मैं छोटा सा फटाफट बताऊं तो स्वदेशी आंदोलन का उदय किस प्रकार से होता है। तो स्वदेशी आंदोलन सबसे पहले बंगाल का विभाजन, बंगाल का जैसे विभाजन हुआ तो बंगाल बंग बंग बंगाल विभाजन के साथ में ही बंगाल को कई सारे पार्ट्स में बांट दिया गया, जिसके अंदर में पश्चिम बंगाल, बांग्लादेश जो आज का बांग्लादेश हो गया, पश्चिम पूर्वी दो बंगाल में बटा था जो आज का एक बांग्लादेश हो गया और एक पश्चिम बंगाल हो गया, ठीक है, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, ये सारे एक प्रांत था जो बंगाल के अंदर में आता था, जिसको बांट कर टुकड़ों में बांट कर अलग अलग कर दिया गया। धर्म के आधार पर इसका विभाजन हुआ, हिंदू मुस्लिम के आधार पर विभाजन किया गया। विभाजन करने का मेन कारण क्या था कि अंग्रेजों की एक नीति थी फूट डालो शासन करो की नीति, और बंगाल के अंदर में जो राजनीतिक गतिविधियां थीं या फिर राष्ट्रवादी गतिविधियां थी वो बहुत जोरों शोरों से चल रही थी, ठीक है। तो अंग्रेजों ने क्या किया, एक मैप बनाया, मैप में देखा कि भैया इधर बिहारी रह रहे हैं, इधर उड़ीसा के रह रहे हैं, इधर बंगाली रह रहे हैं, इधर ये रह रहे हैं, इधर मुस्लिम रह रहे हैं, तो इनको इनके धर्म के आधार पर बांट दो, ठीक है, जिससे इनकी पावर क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। अब यहाँ पर जो कोलकाता के अंदर में या बंगाल के अंदर में जो भी आंदोलन पार्टिसिपेट कर रहे हैं वो बिहार से चार लोग आ रहे हैं, चार लोग उड़ीसा से आ रहे हैं, चार लोग झारखंड से आ रहे हैं, चार लोग आसाम से आ रहे हैं, मतलब इस तरह से अलग अलग जगह से आ रहे हैं, ठीक है। अगर मैं इनको मैं अलग अलग बांट दूं तो चार बिहार वाले तो बिहार में ही रह गए, चार उड़ीसा वाले उड़ीसा में ही रह गए, झारखंड वाले झारखंड में ही रह गए, आसाम वाले आसाम में ही रह गए, ठीक है, बंगाल वाले बंगाल में ही रह गए, मतलब चार अलग अलग जगह होगा, पर इनकी शक्तियां जो थी कमजोर हो गई, ठीक है। आप मान लो किसी को से लड़ने जा रहे हो, ठीक है, टोटल आप मान लो तीस लोग हो लड़ने के लिए गए हो, तीस लोग गए, पर तीस लोग तीस अलग अलग राज्य में बैठे हुए हैं, एक दिल्ली में है, एक मुंबई में, एक पंजाब में, ऐसा करके तीस लोग तीस अलग अलग राज्य में बैठे हुए हैं या तीस अलग अलग कंट्री में बैठे हुए हैं। और आप पहुंच गए लड़ने से, आप दिल्ली से पहुंच गए लड़ने के लिए, ठीक है, आप तो को तो लग रहा है ना तीस लोग हैं मेरे साथ, पर तीस लोग तो अलग अलग जगह हैं, तो आपकी क्या है पावर क्या है कमजोर पड़ गई। पर वहीं पर आप एक बंदे से लड़ने जा रहे हो और वो तीस के तीस लोग आपके घर में ही रहते हैं, तो आप तीसों को लेकर पहुंचोगे तो आपकी पावर बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे इस तरीके से यहाँ को दिखाया गया, ठीक है, समझ में आता है। <clears throat> अगला आता है यहाँ पे स्वदेशी आंदोलन का उदय का पीछे का कारण। पहला तो बंगाल बंगाल का विभाजन, लॉर्ड कर्जन की नीति, जो लॉर्ड कर्जन की नीति थी उससे जनता क्रोधित थी, ठीक है। स्वदेशी जो और बहिष्कार, स्वदेशी का बहिष्कार मतलब जो अंग्रेजी सरकार के जो भी थे ना उसमें स्वदेशी को अपनाना और अंग्रेजी सरकार का बहिष्कार करना जैसे आंदोलन का आरंभ हो चुका था। किसके कारण से? लॉर्ड कर्जन की नीति के कारण से। लॉर्ड कर्जन के द्वारा एक कानून पास किया गया जिसके अंदर में कलकत्ता कॉरपोरेशन एक्ट, ठीक है, विश्वविद्यालय कानून, ठीक है, और प्रेस एक्ट जैसे कानून लाए गए जिसके विरोध में ये सारी चीज़ें चल रही थी और जनता इससे क्रोधित थी। आगे मैं बात करूं इसके उदय के लेकर पश्चिमीकरण का विरुद्ध जो प्रक्रिया थी, जो पश्चिमीकरण के विरुद्ध जो प्रक्रिया चल रही थी उसके कारण से भी यहाँ पर स्वदेशी आंदोलन का उदय होता है। उदारवादियों की उपलब्धियां उपलब्धियों से जो उदारवादी लोग थे उनकी जो उपलब्धियां थी उससे वो असंतोष थे लोग, जिसके कारण से यहाँ पर स्वदेशी आंदोलन का स्थापना उदय होता है। आगे भारत की जो बिगड़ती हुई अर्थव्यवस्था थी या फिर बिगड़ती हुई आर्थिक जो स्थिति थी उसके कारण से भी यहाँ पे स्वदेशी आंदोलन का आरंभ होता है। और अंग्रेज जो लोग थे, अंग्रेज थे, जो अंग्रेजी सरकार थी वो इस चीज़ को संभालने में असफल रही, ठीक है, असमर्थ रही, जिसके कारण से यहाँ पे चीज़ें देखने के लिए हमें मिलती हैं, ठीक है, समझ में आता है। अगला क्वेश्चन क्या मैं बात करूँ <clears throat> तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे कहता है कि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान राष्ट्रवादी राजनीतिक गतिविधियों का वर्णन कीजिए। कौन कौन सी राष्ट्रवादी राजनीतिक गतिविधियां हुई इसके बारे में बात करता है। यहाँ पे आ जाता है कि एक होम रूल और लखनऊ समझौता, दो प्रमुख राष्ट्रवादी गतिविधियां होती हैं। पहला होम रूल, दूसरा लखनऊ समझौता। होम रूल की बात करें तो स्वशासन के अंदर में कांग्रेस नेताओं को मनाया जाने लगा। एनी बेसेंट के द्वारा इसका प्रमुख रोल होता है। एनी बेसेंट ने कांग्रेस के नेताओं को एग्री किया कि वो धरना प्रदर्शन करें, आंदोलन करें, ठीक है, अंग्रेजी सरकार के विरोध करें, इसके लिए मना माना मनाया गया। और यहीं से धीरे धीरे जो कांग्रेस पार्टी का स्वरूप था उसके अंदर में परिवर्तन आता है। मैंने ये स्टार्टिंग से इस वीडियो के अंदर में कई बार बोल चुका हूँ लाइन, ठीक है, तो यहाँ से ये परिवर्तन आता है। समाचार पत्रों के माध्यम से लोगों को संगठित करना किया जाने लगा, लोगों को शिक्षित करने का प्रयास किया जाने लगा।
ये मानने जाने लगा प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जो राष्ट्रवादी विचारक थे उनके द्वारा ये माना जाने लगा कि अगर लोग शिक्षित होंगे तो वो खुद ही फैसला कर पाएंगे कि क्या सही है क्या गलत है। तो इस तरह से लोगों को शिक्षा पे जोर दिया गया, प्रचार प्रसार के माध्यम से लोगों को जागरूक किया जाने लगा, ये यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। तो ठीक है, तो यहाँ पे दो गतिविधियाँ होती हैं। पहला तो होम रूल आंदोलन जो मैंने बता दिया आपको, दूसरा होता है लखनऊ समझौता जिसके अंदर में उन्नीस सौ छह में मुस्लिम लीग की स्थापना होती है और मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचन मंडल की व्यवस्था की जाती है। यहाँ से ये दो प्रमुख गतिविधियाँ जो भारत के अंदर में घटती हैं उस टाइम पे, ये मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। अगला <clears throat> question जो हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर। अगर मैं क्वेश्चन नंबर फोर पे जाऊँ दोस्तों, ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हमारा फोर आ गया। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर में कहा गया उन्नीस सौ बीस उन्नीस सौ तीस के दशक में क्रांतिकारी राष्ट्रवादियों की जो विचारधारा थी उस पर एक टिप्पणी लिखी है। ठीक है, तो इस ये वाला जो क्वेश्चन है दोस्तों मैं पहले करवा चुका हूँ, पीछे आप बुक पलट के देखोगे तो मिल जाएगा आपको। दिसंबर, बुक पलट के कह रहा हूँ, आप पीछे वीडियो को रिवाइंड करके देखोगे तो दिसंबर दो हज़ार अठारह के अंदर में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है वो सेम क्वेश्चन यहाँ पे मैंने करवाया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन पांचवा क्वेश्चन की ओर मैं बढ़ूँ तो आर्थिक राष्ट्रवाद की धारणा को आगे लाने में आरंभिक राष्ट्रवादियों की भूमिका की विवेचना कीजिए। जो आरंभिक राष्ट्रवादी थे उनके द्वारा आर्थिक राष्ट्रवाद की धारणा को कैसे आगे लाया गया, इसके बारे में बात करते हैं। देखो दोस्तों, ये वाला क्वेश्चन भी मैं करवा चुका हूँ दिसंबर दो हज़ार अठारह के क्वेश्चन पेपर के अंदर में ये वाला क्वेश्चन भी आपको मिल जाएगा, आप वहां से इस क्वेश्चन को देख सकते हो। ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर मैं बात करूं तो अगला क्वेश्चन है भारत छोड़ो आंदोलन पर एक टिप्पणी लिखिए। भारत छोड़ो आंदोलन का जो शुरुआत है आठ अगस्त को होता है। इसका लक्ष्य ब्रिटिश साम्राज्य का पतन रखा जाता है। गांधी जी के आह्वान पे संपूर्ण भारत के अंदर में आंदोलन स्टार्ट हो जाते हैं। गांधी जी के द्वारा भारत छोड़ो, अंग्रेजों भारत छोड़ो का नारा, मतलब नारा तो वो नहीं देते, उनके द्वारा कहा जाता है। यूसुफ मेहर अली जो होते हैं भारत छोड़ो का नारा देते हैं सबसे पहले। अंग्रेजों के भारत गांधी जी के द्वारा करो या मरो के नारा दिया जाता है एक भाषण के अंदर में, जिसके बाद गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया जाता है। भारत छोड़ो आंदोलन के जो मेन कारण था करने का, जो होने का, क्रिसप जो मिशन था उसकी वो विफलता विफलता वो एक कारण बनता है। द्वितीय विश्व युद्ध के अंदर में भारत की भागीदारी, ठीक है, बिना जो लोकल नेता थे उनसे बिना पूछे जो द्वितीय विश्व युद्ध के अंदर में जो जान माल की हानि हुई उसके कारण से भारत छोड़ो आंदोलन का शुरुआत होता है। ब्रिटिश विरोधी भावना का प्रसार, जिसके कारण से भारत छोड़ो आंदोलन का शुरुआत होता है। और छोड़ो जो सुविधा मतलब भारत छोड़ो आंदोलन है उसका केंद्रीकरण करना, मतलब पूरी तरह से संगठित एकीकरण करके चलना, इसका एक मेन रीजन देखा जाता है। आवश्यक वस्तुओं की कमी, जो रोज डेली जो रोजमर्रा की जो वस्तुएं थी उसकी कमी हो रही थी, मुद्रास्फीति बढ़ रही थी, ठीक है, भारत के अंदर में धीरे धीरे स्थिति खराब होती जा रही थी, जिसके कारण से यहाँ पे ये आंदोलन स्टार्ट होता है। ये वाला क्वेश्चन का आंसर भी मैं दोस्तों बता चुका हूँ, आप अपने पीछे इस वीडियो को रिवाइंड करके देख सकते हैं।
सातवां क्वेश्चन की मैं बात करूं तो यहाँ पे सातवां क्वेश्चन कहता है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की विरासत की मुख्य शक्तियां और कमजोरियां क्या थी। ये अभी पीछे जो मैंने क्वेश्चन पेपर करवाया उसके अंदर में ये सेम क्वेश्चन मिल जाएगा आपको। उन्नीस सौ बीस और उन्नीस सौ तीस के दशक में यूपी और बिहार के किसानों का राष्ट्रीय आंदोलन के संबंध में विवेचना। यूपी और बिहार के किसानों के संबंध किस प्रकार के थे यहाँ पर उन्नीस सौ बीस उन्नीस सौ तीस के दशक में। उन्नीस सौ अठारह में होम रूल सदस्यों के अंदर में किसानों को संगठित किया गया, अलग अलग ग्रुपों किसानों का संगठन बनाया गया, सभाओं का किसान सभाओं का निर्माण किया गया। अंग्रेजी अंग्रेज जो अंग्रेज कांग्रेस जो था, कांग्रेस के स्वरूप में धीरे धीरे परिवर्तन हुआ। कांग्रेस भी किसानों के लिए सक्रिय भूमिका के निभाने लगी। ठीक है, उन्नीस सौ उनतीस में यूपी के जिलों में किसान आंदोलन आयोजित किया गया, जिसके अंदर में जमींदारों की फसलें जला दी गई। ठीक है, कांग्रेस के भीतर एक अखिल भारतीय संगठन का मांग किया जाने लगा। ठीक है, कि इस तरह की चीज़ों को लेकर यूपी और बिहार के अंदर में। ठीक है, उन्नीस सौ उनतीस के अंदर में बिहार प्रदेश के अंदर में किसान सभा का गठन किया गया। ठीक है, जहां पे किसानों के मुद्दों को उठाया गया। ठीक है, किसानों का व्यापक मोर्चा बनाया गया। ठीक है, यहाँ पे आगे बिहार और यूपी को लेकर किसानों को लेकर व्यापक मोर्चा का निर्माण किया गया दोस्तों। तो यहाँ पर आपका आठवां क्वेश्चन भी खत्म हो जाता है। एक लास्ट आपका नौवां क्वेश्चन यहाँ पे बस बचता है, भारतीय संविधान के निर्माण में टिप्पणी। ठीक है, यहाँ पे टिप्पणी की बात करता है, भारतीय संविधान का निर्माण किस प्रकार से हुआ इसके बारे में बात करता है। तो एक दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा का गठन होता है, उद्घाटन किया जाता है। ठीक है, एक दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। देखो अब यहाँ पे हम बात करें संविधान कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बना उसके बारे में हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। <clears throat> तो <clears throat> एक दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को इसका संविधान सभा का गठन होता है, जिसके अंदर में टोटल दो सौ छियानवे सदस्य होते हैं। और जब इसका संगठन का जब पहला कार्यकाल, जब पहला बैठक शुरू होता है तो दो सौ सात ही लोग इसके अंदर में पार्टिसिपेट करते हैं, बाकी लोग इसमें पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। मुस्लिम लीग के द्वारा इसका सभा का संविधान सभा का बहिष्कार किया गया। ठीक है, और <clears throat> doctor सच्चिदानंद ने स्थायी अस्थायी अध्यक्ष के तौर पर संविधान सभा के चुने गए। ठीक है, दस दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को स्थायी अध्यक्ष के लिए चुनाव समिति का गठन किया गया और ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष, फिक्स अध्यक्ष के तौर पर चुना गया। ठीक है, समझ में आता है। संविधान सभा के द्वारा अनेक समितियों का निर्माण किया गया, जिस जिसमें संघीय समिति, संघीय शक्ति समिति थी, जिसके अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे और प्लस में नौ और मेंबर उसके अंदर में शामिल थे। दूसरा यहाँ पे संगठन देखने के लिए मिलता है अधिकार और अल्पसंख्यक समिति, जिसका जो मेन अध्यक्ष था सरदार पटेल और प्लस में चौवन और मेंबर इसके अंदर में शामिल थे। तीसरा जो यहाँ पे हमें दिखता है समितियां <coughs> <coughs> संचालन समिति, सॉरी दोस्तों, तीसरा यहाँ पे जो हमें दिखता है संचालन समिति दिखती है, जो के एम मुंशी उसके अध्यक्ष थे और प्लस में तीन और मेंबर इसके अंदर में शामिल थे। चौथा यहाँ पे जो समिति दिखती है प्रांतीय संविधान समिति <coughs> जिसके अध्यक्ष सरदार पटेल थे और प्लस में पच्चीस और मेंबर इसके अंदर में शामिल थे। पांचवा जो समिति यहाँ पे देखने के लिए मिलता है तो संघीय संविधान समिति, जिसके मेन अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू और प्लस में और पंद्रह लोग यहाँ पे शामिल थे। दोस्तों दोस्तों ये समझ में आता है, ये मेरा जो ये क्वेश्चन पेपर का है लास्ट, ये मतलब समझ लो यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, आगे का जो मैं क्वेश्चंस बताऊंगा वो रफली मैं आपको बताता हुआ चला जाऊंगा, ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की पेपर की ओर बढ़ते हैं। ये वाला क्वेश्चन पेपर हमारा खत्म होता है। अगला क्वेश्चन पेपर देखोगे तो यहाँ पे जुलाई दो हज़ार बीस का क्वेश्चन पेपर है, ठीक है, Indian National movement, same सब कुछ है, हिंदी मीडियम के हम चलते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमारा ये दो हज़ार बीस जुलाई दो हज़ार बीस का क्वेश्चन पेपर आ जाता है दोस्तों, ठीक है, सेम है, सौ नंबर का क्वेश्चन है, तीन घंटे के अंदर में करना है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ये बुक का नाम हो गया, पाँच सौ वर्ड के अंदर में हमें इसका आंसर लिखना है। पे आगे हम बात करें यहाँ पे क्वेश्चन का क्या क्या है, तो भारतीय राष्ट्रवाद की धारणा का व्याख्या कीजिए, भारतीय राष्ट्रवाद क्या है और इसके आरंभिक मुख्य विचारों की विवेचना कीजिए। ये पीछे भी मैंने इसको अभी करवाया है, तो ये वाला तो क्वेश्चन ओके है। राष्ट्र और राष्ट्रवाद के बारे में आधुनिक सिद्धांतों की विवेचना कीजिए, ये वाला भी मैंने करवा चुका हूँ आपको, तो इसको आपको मिल जाएगा। महात्मा गांधी के राजनीतिक दर्शन पर टिप्पणी कीजिए, ये भी क्वेश्चन मैं करवा चुका हूँ, तो ये भी आप पीछे देख सकते हो, ठीक है। उन्नीस सौ बीस उन्नीस सौ तीस के दशक में क्रांतिकारियों <clears throat> के विचार, ये भी मैंने तीन चरण के अंदर में भी बताया है, तो ये भी क्वेश्चन ओके है आपका, ये भी कर सकते हो। खिलाफत आंदोलन की प्रकृति और असहयोग, ये भी ये भी बताया है, तो ये भी कर सकते हो, ठीक है। ऑलमोस्ट दोस्तों इसमें के जो क्वेश्चंस आपको दिख रहे हैं, जैसे छठा क्वेश्चन हो गया, दलितों के बीच में संबंध किस प्रकार से है, ये भी मैं करवा चुका हूँ। जन विरोधी रूप में वर्णन, ये भी करवा चुका हूँ। राष्ट्रवाद, किसानों के संबंध, ये भी बता चुका हूँ। तो दोस्तों आप ये मान के चल सकते हो कि ऑलमोस्ट क्वेश्चंस जो हैं इसमें रिपीट हो रहे हैं अब, ठीक है। ये भी क्वेश्चन भारतीय राष्ट्रीय विरासत, शक्तियाँ और कमजोरियाँ, ये भी करवा चुका हूँ दोस्तों। <coughs> पूरा पूरा क्वेश्चन पेपर अब रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो आप ये समझ सकते हो कि यहाँ पे हमारा बहुत इनफ कर रहा हमने, यहाँ तक पढ़ा हमने, ठीक है। आप सभी के लिए एक होमवर्क ये है, इसका जो पी डी एफ है मैं अभी Telegram ग्रुप में डाल दूंगा The e nub के, वहाँ से आप डाउनलोड कीजिए, अपने आप कोशिश कीजिए सॉल्व करने का। और I hope so अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हो तो आपको बहुत अच्छे से ये वाला जो सिलेबस है कवर हो जाएगा, समझ में आएगा वीडियो, कहीं पे कोई डाउट नहीं रहेगा। अगर कोई भी डाउट रहता है तो डिस्क्रिप्शन में जाना है, डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट कीजिए, मैं आपके डाउट को सॉल्व करूंगा। जो भी डाउट है मैं सॉल्व करूंगा। कॉल करिए, मुझसे बात कीजिए, व्हाट्सएप पे आइए, मैं आपके डाउट को सॉल्व करूंगा। आपके अच्छे नंबर लाने में मैं हेल्प करूंगा आपकी, ठीक है। कोशिश करूंगा कि आपके लिए मैं अच्छे से अच्छे और वीडियो बना सकूं। बट आप सभी से रिक्वेस्ट ये है कि अगर ये वीडियो वैल्यूबल लगती है तो उसके ऊपर रिस्पॉन्स दीजिए, फीडबैक दीजिए।
आप हमारे चैनल को ज्वाइन कीजिए, thanks पे कर सकते हो आप, ठीक है। Thanks पे के अंदर में आप हमारे चैनल के लिए कुछ भी छोटा सा अमाउंट आप पे कर सकते हो, what ever you want, ठीक है। उसके साथ साथ में दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, अपने सभी दोस्तों तक हमारे चैनल का लिंक पहुंचाएं, वीडियो दें, ठीक है। और भी इस तरह की वीडियोस टाइम टू टाइम मैं डालता रहूँगा। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, all the best for your exam. और मैं एक और video M H I zero nine का लेकर आऊँगा आज या कल के अंदर में, जिसमें ऑल इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या हैं M H I zero nine के, वो मैं यहाँ पे कवर करवा दूंगा, ठीक है friends. Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye, take care, all the best.